कांड सत्मा सिरी राग महल्लाति जा तान जन नी जिन जाया तान पिता परदान सात गुर सेव सुख काया विच हो गया गुमान दर सेवन सांत जान खडे पायन गुणी निदान मेरे मान गुर मुखति आये हर सोई गुर का सबद मन वसे मान तान निर्मल होई रहाओ कर किर्पा कार आया आपे मिलिया आए गुर सबदी साला ही ए रंगे सहज सुबाए सचे साच समाया मिल रहे न विच्छड जाई जो किश करना सो कर रहे आवर न करना जाई चिरी विशुन्ने मिलियान साथ गुर पन्ने पाई आपे कार कराई सी अवर न करना जाई मान तान रत्ता रंग सियो हो मैं ताज विकार एहनिस हिर देर अवर है निर्पाओ नाम नरंकार नान के आप मिलायन पूरे सब्द अपार रिखी केश तों पंजाब फेरी दूजे देन ही अमरत वेले अरदासा सोद के दोमे सांत मित्तर पहाड दी कंदी कंदी तोर पै रास्ते विच पॉंटे साहिब अते नाहन दशमेश पिता जी दे गुर्द आरें दी जत्रा करदे होए पैदल ही सियाल को टपड़े एथो संत जी महराज कोज दिन एक दे किनारे बाबा जी दी बेर दे पुल पास संत राम सेंग जी दे डेरे बिराजे बाबा जी दी बेर साहिव दे दर्शन कीते अते साथ गुरू नानक देव जी दी चर्ण तूड मस्तक लाई दान महिंडा तली खाक जे मिले तमस्तक लाई है फेर बार पच्छमी पंजाब विच्चों हुंदे होए सिरी अमर्त सर साहिब जी पहुंचे एक दिन अमर्त वेले सुदा सर विच इशनान करके बाबा अटालस साहिब दी तीसरी शातते चड़ गई अते नाम रंग विच मस्त हो बैठे तैन देन एस रंगन विच अडोल रते रहे किसे ने परशाद पानी ना पुछया चवथे देन सोते ही चेत विच प्रेम परी लहर उपजी बाबा अटाल पकियां पकाईयां काल संकल्प फुर्या ही सी के उससे वेले एक प्रेमी घीर अते परशादा लेके आ गया उसने सांत जी महराज नीनू बड़े अदब नाल नमसकार कीती अते पोजन अगे ले आ रखेया सांत जी महराज जी दे मोखतों तान भाबा अटाल तान सात गुरू तान तेरा बचन मन्णवाले अते तान तेरी मान निमानी रजा परीखेड स्याज सबाव निकले अते आप कोश जेर बिसमाद रंगण में चरंगे रहे होन प्रेमी ने बेंती कीती के महराज परशाद शको सांत जी महाराज ने बड़े प्रेमनाल परशादे हाथ ले अते शुकरते प्रसंता दा रूप होके शके माता को ली जी दे दर्शन अमरित सार साहब तों सांत जी महाराज दम्दमे साहब गुरू कांची सम्मत उन्नी सो हड़ताली बीकर्मी सान अठारां सो इकानवे ईसवी वेच विसाखी दे जोड मेलेते चले गई साध संग्त दे दर्शन कीते गुरू कलगियां वाले दे दम्दमे अते गुरू तेग बहदर सहब दी बेर दे दिदार ले सांत जी महराज माता पुली जी दे प्रेम दे खेचे हुए चीमें गई अते बाहर ही अपने खेत विच जा बेठे कुदर्ती आप जी दी पैन जो ओस वेले यारां सालां दी सी महियां चारदी चारदी आ निकली सांत जी ने पशान लिया पर बीबी जी ने नहीं पशान लिया सांत जी ने बीबी नू उच्छे आ के असी तेरी मेह चार दे हा तू पेंड़ नू जा अते माता जी नू सद ले आ ए सुन के बीबी नू वी अपना चेरदा विशड़या होया प्राजाद आया अते वो हो दोडी दोडी कर गई अते माता जी नू आखा लगी मां जी उठो शेती मेरे नाल चलो गवाच्चा होया वीर बार खेत विचाया बेठा है एक खबर एस तरह अचानक सुन के माता जी को जो बौरी जेही हो गई अते बीबी नू प्रेम अते हैरानी विच पुछेया बच्ची की साच आखनी है तेरा वीर साच मुच आ गया है अते बार खेत विच बैठा है बच्ची हा माता जी साच मुच आ गया है मैं वीर नू अख़्ी डिठा है अते वीर दे बचन कनी सुने हान के जा माता जी नू साद ले आ होन तुसी को बराओ ना मेरे नाल चलो शेती करो वीर उडीक रहा है माता जी चंगा बच्चा चाल दी हां कानता सुन दे हान पर देल अजेवी नहीं मनदा के वड़ा अहदा रुतबा लेन वाला प्यारा पुत्तर साच मुच आ गया है होन माता जी उठे गड़वे विच्च कोज दोद पाया शन्ना उपर रखेया अते पैन दया कावर जी माता जी दी दिरानी नू नाल लेके बच्ची दे नाल खेत वल गई माता जी अते चाची जी नू दूरों आंदा वेख के सांत जी खड़े हो गई अते बड़ी निमरता नाल माता जी अते चाची जी दे चरनी हाथ लाया माता जी ने पुत्तर नू गड़ लाया ते प्यार दता मैं साद के पुत्तर बड़ा जर लाया साथ साल मगरो नगर फेरी पाई अपने पिता जी दे चलाने नू भी पुलादता सांत जी ने आख्या माता जी पिता जी दा चलाना ता सानू कदी भी नहीं पुलिया एह ता हार वेले साधे देले विच रेहा सानू हर वक्त जाद अंदा है के दुनिया चल दी सरा है वैराग विचे हो खेच पै के चलो सचे पिता गुरु कलगियां वाले दे चरना विच हजूर साहिब हाजर हो जाईए अते चलन दी कोज त्यारी कर लिए दो साल ओथे रहे फिर हर दुआर आये ओथे तो हड़ा सुने हां मिलिया पर करतार दे होक्म विच कोज चेर रिखी केश लग गया होन असी तो हड़े चरना विच हाजर हो गए हां माता जी पोत लख लख शुकर है के तुँ दर्शन दिते होन ता एथे ही रहना सांत जी सात बचन माता जी ठहरांगे माता जी नू प्रेम मिलापदी लहर विच सब कोज पोल गया सी होन गड़वे वाल नजर पई को टोरे विच दोद पाके संता अगे रखे आती आखे पुतर पील है संत जी महाराज ने बड़े प्रेमनाल शकया होन माता जी ने पेंड चलनवास दे आखेया पर संत जी महाराज ने बेंती कीती के बाहर खेत विच ही रहांगे खेत विच वान दा एक रोख सी अतियोस नाल एक हींस दा शतरी वाला चार सी सांत जी ने उस हीं सहेठ आसन ला लिया दिन रात तेड कशेरा सेरते शोटी पूरीदा दस्तारा नंगे ताड नाम रासदी रंगन वित्मास्त रहंदे कदी किसे ने आपनू लम्मा प्या होया नहीं वेख्या माता जी हर रोज बड़े प्रेम नाल एथे ही परशाद जल पानी लैयाओंदे आते बड़ी शर्दा नाल पहल करदे परशादा शकन दे मगरों सांत जी महराज माता जीनू हर रोज जपजी सहब दी एक पौडी कंठ करऊंदे अते एस तरह सारा जपजी सहब जाद करवा दिता एक दिन प्रेम दी लहर विचा के माता जी ने बेँती कीती के पुत्तर मैं सदके जावा तेरे तापतों बे शक सारी उमर ऐस तरह ही करी जाओ पर मेरे पास ही रहो सांत जी महराज हास के बोले चंगा माता जी, पर साधी एक शर्त है, सानू व्यावास्ते न कहना, जैसे देन तुसी व्यावास्ते आखोगे, उदों ही असी चले जावांगे, माता जी ने आख्या बच्चा साथ बचन, मैं व्यावास्ते तुहानू कहनू कहना है, मैंनू ता तेरे दर्शन दी लोड है, एस तरह ताप कर देयां ते माता जी दा प्रेम लेंदियां विसाख जेठ ते हाड तेनम ही ने बीट गई हुन समा आ गया जाद चोजी गोबिंद ने किसे होर तरती ते सांत जी महाराई दे चर्णप वोने सन ते अनेका जीवां दा उदार करना सी एक दिन होनी ने माता जी दे हिर दे विच मोह दी हनेरी चला दिती उनना नू अपना बचन पो लगया अते परशाद शकाउं दे मगरों कहन लगे पुत्तर किनना चंगा हो वे के तुम व्याह करवा लवे नाले ता बंदगी करें ते नाल ही करदे काम विच लग जामे जी महराज बड़े हास अते आख्या माता जी तोसा अपना बचन हार दता है असी हुन चाले पामांगे दूसरे देन सांत जी महराज चीमें तों कालियां वाली चले गए उथे पाई वर्याम सेंग जी पास जो के चुरंजा नंबर पल्टन विच्चों नामा कटवा के काराय होई सन कट्टू नंगल पहुंचे पाई वर्याम सेंग जी दर्शन करके निहाल हो गई बड़े प्रेमनाल टहल सेवा कीती ते दास देन सांत जी नूँ अपने पास रखेया एक दिन सांत जी महराज ने पाई वर्याम सेंग जी नूँ आखेया के साड़ा संकल्प सांत पाई राम सेंग जी पास स्याल कोट जानदा है असी उनना नल बचन करके आये सी के माता जी दे दर्शन मेले मगरों फिर तो हाड़े पास आ जामांगे सांत जी महराज दा बचन सुनदे ही पाई वर्याम सेंग जी ने अपना कोड़ा त्यार कर लिया अते सांत जी नूँ सवार करा के बरनाले दे सेटेशन ते ले गया थोड़े चर मगरों ही स्याल कोट जानवाली गड़ी आ गई पाई वर्याम सेंग जी ने संत जी महराज नूं स्याल कोट दी टिक्ट ले जिती अते गड़ी चड़ा जता दूजे दिन संत जी महराज स्याल कोट जा उत्रे अते सिद्धे संत पाई राम सेंग जी दे डेरे एक दे कंडे पहुँच गई कांड अठ्वा जान लगा हर एक एना आई तिसकी आसना बिर्थी जाई सेवक काओ सेवा बन्याई हुकम भूज पर्म पदपाई इसते उपर नही बिचार जाकै मन बस्या नरंकार बंदन तोर पै निर्वेर अन दिन पुज है गुर के पैर इह लोक सुखिये पर लोक सुहे ले नानक हर प्रब अप है मिले फौज विच्चो नाम कटाउना एक दिन नगर फेरी समय संत जी महराज नानकसर साहिब वाली हींस हेठ ताब कर रहे सान पाई हर नाम संग जी नंबरदार चीमा जो के शोटी उमर तो ही संत जी महराज आईदा संगी सी दर्शन करन लई आया बचन बिलास कर दियां पाई हर नाम संग जी ने संत जी नू आखेया मैं तो हानू एक गल जसने होनती कर पुलिया ही रहा तो हाड़े पैंड़े चाउन तों कोज चर पहिला पल्टन विच्चों तो हाड़े गैर हाजर होन दा परवाना आया सी सरकार तो हड़ी बड़ी टूड पाल कर रही है संत महराज एह सौन के चौप रही पर मानविच विचारिया के एह बंदना दी जंजीर भी तोड़नी लोड़ी दी है ताद ही सचे पात्षाह साथगुरू कलगिया वाले दी नौकरी निश्चेंत हो सकेगी जाद संत जी महराज सियाल कोट पहुंचे ताँ एक दिन संत पाई राम सेंग जी नाल इह गल की थी उनना ने आख्या के दस्तूरता पूरा करना तो हड़ा तर्म है एक वारी पल्टन विच जाके हाजल हो जाओ अते अपना नाम कटा आओ सांत जी ने केहा साथ बचन होन नाम कटाउन दा संकल्प तीबर हो गया सांत जी महराज सियाल कोट थोड़ी ही देन रहे एथे ही पाई राम सेंग जी ने प्रेम दवारा सियाल कोट शाउनीतों पता कर लिया के चुरंजा पल्टन आज कल एबटा बाद है पूरा पता लगण पार सांत जी ने सांत पाई राम सेंग जी पासों आगया लई अते अर्दासा सोध के नाम कटाउं लई तौर पै तौरन समय सांत पाई राम सेंग जी ने सांत जी महराज नू बेंती कीती कि असी थोड़े चर मगरू अपने डेरे थमाली पोठो हार विच जाना है तौसी जुरूर पल्टन विचो नाम कटवा के सानू थमाली दर्शन देना सांत जी हास के बोले हच्छा जिमे करतार दी रजाई होती मरदान सांत पाई करम सेंग जी दे डेरे दे दर्शन करन दा संकलप एक प्रेमी ने स्याल कोट पाया सी सांत पहला होती मरदान सांत बाबा करम सेंग जी दे डेरे गए फिर एबटा बादवल मुड़े एथे पहुंच दे ही चुरंजा पल्टन दे करनल दी कोठी दा पता लिया अते सिद्धे ओथे हाज जा हादर होई कोठी दे पहरे लई जो सेंग आय होए सन उन्ना ने चेहरे मोरह तो पिशान लिया हजूर सह्व दे तापदी सो अपड़ ही चुकी सी उन्ना ने बड़े आदब नाल नमसकार कीती अते दर्शन करके निहाल हो गई पुछिया संत जी कैस तरह आउना होया है तां संत जी ने आख्या के पाई असी नगर विखे माता जी दा दर्शन करन लई गए ओथे पता लगा के साधी गैर हाजरी दी चिठी साधे पिछे पिछे फिर दी है होन करनल साहिब नो मिलके पल्टन दा दस्तूर पूरा करनाए हां सिपाही जान दे सान के संत जी ने होन नौकरी नहीं करनी अते करनल साहिब ने इना जेह सूर बीर सचे सुचे अते हर काम वेच पूरे सिपाही नो कदे भी नहीं शड़ना वो कई वारी गालबात वे चाख चुका सी वेल अतर सिंग बरा अच्छा मजबूत श्रीफ सिपाही था वो कहां चाला गया है हम उसकी जरूर टलाश करेगा और पल्टन में लाएगा उसका काम हमको बहुत पसंद था ज़ाद संत जी करनल दे पेश होनगे ता करनल ने पल्टन वेचे रखन दा जतन करना है अते संत जी ने नहीं रहना एस दा नतीजा कोटर गार्ड वेचे कैद होवेगा सिपाहियां दे देल वेचे हे विचार तुरंत फुर गया अते उन्ना ने संत जी महराज नो बड़े प्रेमनाल आखेया तुसा करनल साहिब कोडों की लेना है अपना अनांद लई जावो पर संत जी महराज ने जवाब जता पाई यसां दस्तूर जरूर पूरा करना है एसे रादे नाल असींसियाल कोट तो चुरंजा पल्टन दा पता लेके एबटा बाद आए है हुण सिपाहिया ने संद लिया के संत जरूर अपनी खेड पूरी करके ही रहनगे ताद उन्हा विचों एक ने जो के करनल गैसली साहिब दा अरदली सी करनल साहिब नो जा खबर कीती हजूर गैर हाजर सिपाही अतर सिंग कोठी दे बाहर खड़ा है अते हजूर नाल मुलाकाद करना मंगदा है एह सौन के करनल ने आखिया वेल अतर सिंग चांड मारी में पहला इनाम लेने वाला आ गया सिपाही ने किहा हजूर बाहर खड़ा है करनल साहिब आख़ा लगे वेल उसको बोलो हम अभी आता है थोड़े चेर मगरों ही करनल गैसली बाहर आगया पामे सांत जी महराज के से होर रंग विच मस्त सन मोटे ते काली कंबली सेर ते शोटा पूरीदा दस्तार अते तेड केवल कशेरा सी उसने आउंद्यां ही पहचान लिया वेल अतर सिंग अच्छा है जह न्यान लबास कहां से पहन लिया तुम तो खुब जवान है फौज का वर्दी ही ठीक है बहुत अच्छा हुआ तुम आ गया तुमारी गैर हाजरी बहुत लंबा है पर तुम को मुआफ कर देंगे फौज में हाजर हो जाओ थोड़ा क्वार्टर गार्ड में जाना होगा अर्डली जाओ हमारा सूबेडार साहिब को स्लाम दो और हुक्म दो के शिपाही अटर सिंग जो फौजी बिस्टरा और उसकी बर्डी मिल जाए क्वार्टर गार्ड में अभी रखो हम उसका फैसला जरली कर देंगे और पल्टन में हाजर कर लेंगे सांत जी महराज चौप चाब करनल साहिब दी गालबात सुन दे जादो अपना होक्म अर्दली नों सुना चुका ताद सांत जी महराज ने बड़े आदम परे मिठे बचना वे चाखिया करनल साहिब असाता जो पक्की वर्दी तार्न करनी सी कर लई है होनता हजूर पासो नाम कटवाउन वास्ते आए है करनल एह गाल सुन के कुछ हैरान अते कुछ गुसे भी होया पारोह चौंदा सी के सिपाही अतर सेंग फोज वेच ही रहे आपने आपनों रोक के आखिया वेल अतर सिंग ऐसा मत बोलो हम तुम को जल्दी हवलदार बना देगा और फिर तुम को बहुत जल्दी सरदारी देगा एह कहके करनल तक उठी अंदर चला गया अते पहरे दायक सपाही संत जी नू नाड लेके क्वार्टर गार्ड वालत और पिया उठी उसने संत जी माहराज नू तां गार्द दे हवाले कर दिता अते आप पल्टन विच जाके सूबे दार दलेड संग अते होर अवसरा नू खबर कीती के गैर हाजर सिपाही अतर संग करनल साहिब दी कोठी हाजर हो गया है अते करनल साहिब ने उसनो क्वार्टर गार्ड पे जिता है साहिब दा हुकम है के सिपाही अतर संग दा बिस्तरा अते वर्दी क्वार्टर गार्ड विच पहुंचाओ जाद एह खबर सूबे दार दलेड संग जी नू मिली तादो बड़ी शेती शेती कोज अवसरा अते सिपाईया समेत क्वार्टर गार्ड विच संता वास्ते बिस्तरा अते वर्दी लेके पहुंचे दर्शन करद्यां ही चैतनू शांती आई अते कलेजे विच ठंड पह गई आखन लगा बड़ी किर्पा कीती के दिदार देते जे पर एस तरह कानू क्वार्टर गार्ड वेच तकलीफ पौनी सी अपनी मौज वेच ही विचरी जान दे असी आप पे ही हौली हौली साहिबनू आख के के अतर सेंग सादू हो गया है नामा कटवा लेंदे पर वाह वाह करतार दी नेत एसे बहाने सानू पापियानू दर्शन देने सन होनवी साथगुरू पली करन गे अते सोते सेद ही नाम कटवा जावेगा सान्त जी महराजा अपने मित्र सूबे दार्द लेड सेंग अते अपने पल्टन दे होर अफसरां ते साथियानू देख के बड़े परसान होई कोजचर बड़े प्रेमनाल बात चीत हुं दी रही सारे अंदे बेंती करन पार सान्त जी ने संखेप मातर पल्टन तो सिदे हजूर सहब जान हर दवार दे कॉम्ब अते रीखी केश ताब करन दी साखी सुनाई फिर पेंड जाके माता जी दे मिलाप अते नंबरदार हर नाम सेंख जी दी जबानी सरकारी टूंडपाल दी विठ्या दसी जाद सुनिया के गैर हाजरी दा परवाना साड़े मगर मगर फिर्दा है ताद मानवे चठान लिया के हुन नाम कटवा के ही निश्चेंत हो साथ गुरू सचे पाथशादी चाकरी करनी ठीक है सो असी सिद्धे चीमेतों सियाल कोट अपने मित्तर संथ पाई राम सेंख जी दे पास गए अते उन्ना दी सलाह दे नाल एथे नाम कटवा लई आए हाँ गल बात करके सारे अपनी अपनी थां चले गए सूबेदार दलेड सेंख जी ने दो प्रेमियां दा पहरा लाज ता के पलतन दे लंगर विचों जाल पाणी अते परशादा संथ महराज नूं हर वक्त समें सिर पहुंचो द्या करना संथ जी महराज ने फोज दी वर्दीता मोड दिती पर बेस्तरा रख लिया दरी गदेला अते उपर लेन वाली रिजाईवी तह करके कौार्टर गार्द दी कोठडी हिठा विशाल लई अते सातगुरु कलगियां वालिदा त्यांतार करतार दे सिमर्ण विच आसन जमा बै वैसली साहिब पल्टन दी प्रेड़ दे मगरों दफ्तर विच आया तां सूबेदार दलेल सेंग ते होर अफसरा ने अरज कीती हजूरु अतर सेंग सिपाही फकीर हो गया है अब हमारी पल्टन के काम नहीं रहा अफसरा दी अरज सुन के करनल साहिब कोज अवसोस नल बोल वैल अतर सेंग सिपाही बड़ा अच्छा था हम तो उसको पल्टन में रखकर बहुत खोश था हम उसको काब का सरदार बना देता मगर बड़ा अफसोस है किसी ने हमारे सिपाही को बिगार दिया अच्छा हम उसको कोश दिन कौार्टर गार्ड में रखेगा शायद समझ जाए और फौज में रहना मान ले सारे अफसरा ने फेर अर्ज कीती हज़ूर की मर्जी पर सिपाही अतर सेंग तो खुदा का नौकर हो गया है कल शाम का उसी की जाद में लगा हुआ है पहरे वाले कहते हैं के रात पार नहीं सोया अब पी उसी तरह बैठा है करनल साहिब ने थोड़ा कबरा के किहा हाम खोड़ देख लेगा इस तरह कई दिन बीट गए अफसरा ने वी हर रोज जाद मौका बने अर्ज करनी ना शड़ी अते करनल साहिब ने वी कई दिन रात वक्त बदल बदल के चोरी चोरी सांत जी महाराज में देखिया पर हमेशा ही सांत जी एक रास रब्दी याद विच मस्त नजर आई आखर एक दिन रोज दे दस्तूर अनुसार जद फिर दो अफसरा ने करनल साहिब वास अर्ज कीती तद उसने आख्या वेल ठीक है अतर सेंग सिपाही खुदा का नौकर हो गया है हमने जब देखा वहो डुआ ही करता देखा उसको क्वार्टर गार्ड से लेयाओ हम उसका नाम कट कर बरी खुशी से रुखसत करेगा करनल साहिब दी एह गल सुन के सूबेदार दलेड सेंग जी अते पल्टन दे सारे अफसर बड़े ही खुश होए अते दोड़े दोड़े सांत जी महराज पास कौार्टर गार्ड गए अते बड़ी चाही चाही एह ख़बर सांत जी महराज नो सुनाई सांत जी ये डोल ही आपने आसन तो ओठ बेठे अते नाल दफ्तर वालनो तो रपए जाद दफ्तर पहुंचे ताद करनल साहिब ने बड़े प्रेमना लाखिया वेल अतर सेंग हमने देख लिया है तुम पका खुड़ा का नौकर हो गया है आज से तुम को पल्टन से शुटी तुम जाओ और अपने खुड़ा का काम करो हम तुम पर बहुत खुश है जेह लो तुमारा चांड मारी गोली निशाना में बरगेड में से अवल रहने का इनाम जेह बहुत साल से पड़ा है हम बड़ी खुशी से तुमारा नाम काटता है सांत जी अडोल ही खड़े करनल साहिब दी गालबाद सुन दे रहे साहिब ने इनाम दे सौर पए सांत जी नूँ फड़ाए अते बड़े प्रेमनल विदा कीता दफ्तर तो बाहर आउंद्यां ही सांत जी महराज ने एह सौर पए गरीब गुर्बे नूँ वंड देते अते एबटा बाद तुम कूज करनलाई त्यारी करनलाई कांड नौवां सोरठ महल्ला पंजवा परमे सरदिता बन्ना अंदुख रोग का डेरा पन्ना अनद करह नर नारे हर हर प्रव किर्पातारी सांतो हो सोख हो आ सब थाए पार ब्रह्म पूर्ण परमे सर रवरह आ सबनी जाई रहाओ तुरकी बानी आई तिन सगले चिंत मिटाई दैयाल पुर्ख मेहरवाना हर नानक साच वखाना एबटा बाद तों तुर्णा नाम काट जान पर सूबेदार दलेर सेंग जी अते पल्टन दे होर प्रेमिया ने बड़ा ही जतन कीता के महराज कोज जेन एबटा बाद ही अटकन पर सांत जी महराज ने बड़े प्रेमिनाल सारे सजनादी सेवा विच बेंती कीती के होन कर तारदा होकम ठहरन दा नहीं फिर सोते सेद सातगुरू कदी ना कदी दर्शन कराउन गी साबने अरदास कीती के आप जी दीर जाय यते अकाल पुरुख दे होकम विच असी विगन नहीं पाउना चाउंदे पर होन लंगर त्यार है प्रशादा जरूर शक के जाओ सांत जी महराज ने किहा सात बचन सारे प्रेमी होन पल्टन दे लंगर वाल तरपए औथे पहुंचन पर सांत जी नूँ प्रशाद शकन वास्त यर्ज कीती पर सांत जी महाराज ने किहा पंगत लाओ सारे एकठे शगांगे पंगत लग गई अते लंगर वर्तन लग पया सांत जी महाराज ने बड़े प्रेम नाल एह शावद पड़े आ तार ना होन गे संजोगी मेले कदे होन गे संजोगी मेले प्यारियां संगतां दे प्यारिया कदी होनगे नदिया वाह विशुन्या मिला संजोगी राम जोग जोग मिठा विस परे को जाने जोगी राम कोई सहज जाने हर पशाने सत गुरु जिन चेतेया बिन नाम हर के पर्म पूले पच है मुगद्य चेतेया हर नाम पगत नरिदै साचा से अंत ताही रुन्या साच कहै नानक सब्द साचै मेल चिरी विशुन्या मगर मगर सबने पड़िया अते कोई ऐसा करना रास आया के सार्यां दे हिर दे बेदे गए अते नेतरां विचो वैराग जाल वह तुरिया परशादा हुन वर्त गया अते काम करोद अर लोब मोह बिन सजाए अहमेव नानक प्राब सरनागती कारपरसाद गुर देव प्रशादा शकन दे मगरों सांत जी ने तौरनलई कमर कसा कर लिया प्रेमिया ने अर्ज कीती के फेर जाल दी दर्शन देना सांत जी महराज ने आखिया हच्छा जो करतार नो पावे एह कहके सांत जी ने अर्दासा सो देया आते हवेलियां दी साड़ कवल तौर पई प्रेमियां दे बेंती करण पार अड़े तीकर तौर गए आते ओथों हवेलियां दे टांगे ते असवार हो गए होन टांगा तौर पया आते संत जी महराज सात गुरू दे शुकर विच ऐसे मस्त होए के स्रीर दे सुद बुद पुल गई रोम रोम एही अर्दास करे के हे सचे पाथशा तौर बड़ी महर करके साड़ी सहजे ही बंद खुलास कराई है अते अपनी कार विच निस्चिंत लाया है होन एही महर करी के तेरे चर्णा विच निब जावे कबीर जैसे उपजी पेड़ते जाव तैसे निब है ओड़ हीरा किसका बापरा पुझ है नारतन करोड़ अते एह सरीर तेरी टेहल विच ही लै हो जावे एह प्रेम अते शुकर दे मान विच कोई ऐसी खेच पई के नेतना विचो नीर वह तुरया वेराग थम्याना जावे हवेलियां दे याद विच अपड़े होनगे के एक खास परकाश अते जलवे दी लेहर सरीर विच पासी टांगे दे दो में पासे पांज सज्जे अते पांज खबे दसे पात्शहियां असवार नजर आईया अते आवाज आई बच्चा असी हर वक्त तेरे आंग संग रहांगे असा तेनु आप अपनी कार वास्ते अजाद कीता है एक सेवक गुर पास एक गुर का रैलाईया शाहांदी टेरी नौम हीने पाठ हवे लिया पहुँच के सांत जी माहराज टांगे तो उत्तर याते एथों उसे वक्त शाहदी टेरी दे रास्ते पंजे साहिव वाल तोर पै मान शोकर ते हजूरी दी रंगन विचरता होया सी हाथे कदमा दी तार गुर मंतर नाल जुडी होई सी देन डुबण दो खासा चर पहिलाँ शाहदी टेरी अपड़ गए हाथे सिद्धे बजार विचों तुरे चले गए लंगदियां लंगदियां कुदर ती एक प्रेमी पाई गुर्मक सेंग जी जो अपनी दुकान दे सामने मंजी डाह के बेठा होया सी ते सांत जी महराई दी नजर पै प्रेमी दा सोहना चिटा दाढ़ा सी चेहरा खेडे वेच सी आते नेतरां विच एक खास प्रेम दी रंगण सी मान विच ख्याल आया के ऐस पासों पंजे साहिवदा रास्ता पोछ लेए सांत जी ऐस वाला जे जरा को वदे ही सान के पाई गुर्मक सेंग जी ने बड़े प्रेम परेयाद बनाल बेंती कीती सांत जी आओ सांत जी बैठ जाओ आते अपनी मंजी दे स्रहाने वाले इशारा कीता एस दे प्रेम दी खेच कुदरती को जैसी पाई के पावे सांत जी महराज दा संकल्प सिद्धा पंजे साहिवदा तुरे जानदा ही सी प्रेम वास होए एस दी मंजी दी प्रवांदी बैठ गई प्रेमी ने बेंती कीती सांत जी साड़े पास ठहरो सांता ने आखेया साड़ा संकल्प पंजे साहिवदा है सुब आवक ही प्रेमी दे सारल शोद्ध हिर देविचू निकलेया साड़े गरीबान दे रुखी सुखी कौन को बूलदा है अज कल दे साजता जिथे कड़ा प्रशाद दे गफे मिलन वो थे जानदे हन एह बचन कोई ऐसा पोले पाई या ते प्रेम विच निकलेया के सांत जी महराई दा पंजे साहिब जान दा संकल्प एस गुर्मक दी पावना विच ले हो गया जवाब दिता चंगा पाई असी तो हाड़े पास ही ठहरांगे एह सुन के पाई गुर्मक सेंग बड़ा गदगद होया उसे वक्त वड़े पुत्तर सुन्दर सेंग जीनू हटी ते बिठा सांत जी महराज नू अपने कार ले गया कार वड़ दें ही सुपतनी रादा नजर आई खिडे मथे औस नू आख्या पागा वालिये असा तेरे कार एक गुर्मक सांत लेंदे हन एह अपने पास ठैर नंगे माई रादा ने बड़े प्रेमनाल उत्तर दिता तान पाग एस सुपाग जोडी दे कार ते सात गुरु दी बड़ी महर सी कार विच सावतो चंगे कमरे विच सिरी गुरु गरंथ साहिब जीदा प्रकाश सी अते सदा आई गए सादू दी सेवा बनी रहीं दी सी करतार ओंजवी इना ते तुठा सी दो आग्याकार से पुत्तर पाई सुंदर सेंग अते पाई जीवन सेंग बक्षे सन अते होर दुनिया दे किसे पदार्थ दी तोड नहीं सी एस साद संगी अते आग्याकार परवार विच सांत जी महराई दा चेत लाग गया अते वड़े पुत्तर सुंदर सेंग नाल इना दा खास प्रेम हो गया पर सब तों वाद जेडी गल सांत जी महराई दे मान लगी ओह साद गुरू सचे पात्शह दा एकां ता ते रास परया परकाश दा कमरा सी सांत जी देन राथ साद गुरू दे पाठ विच लगे रहन देया ते सिर्फ सौच इशनान ते परशाद दे समय पर उठ दे कदे लोड पैंदी ता महराज कमरे वेच ही कड़ी दो कड़ी टेटे हो जान दे माई राधा जी दा विए कुदर्ती सांत जी महराज नाल अपने बच्यांतों विवदीक प्रेम हो गया ते हर वक्त देना दा ख्याल रखन लग पई सांत जी महराज बहुत काट बोल दे यते अपने मुहों के से चीज़ दी पी मांगना कर दे एथों तीकर के जाद पाठ कर देयां इनना दा सीस सखत दर्द करन लग पैंदा तावी चौप रहिंदे पर माता रादा दे जिगरी प्रेम ने सेर दर्द दी ये निशानी लब लई जाद कदी सांत जी महराज दा सीस सखत दुखन लग पैंदा ताद इनना दा चेहरा शाम रंग हो जांदा माई रादा उस वेले पुत्तर वांगूं बाहों पकड लेंदे अते केसी शिनान करवाद दे एस समय सांत जी दे केस बड़े पारी सन खड़े हो के शिनान करदे फेर भी केस तर्ती ना लग जांदे स्याल दी रात विच तां सांत जी महराज कई वारी सारी सारी रात पाठ करी जांदे अते प्रेम वेचे ने मस्त हो जांदे के पूरी उतों लह जांदी अते पोह माग दी ठांड विच नगन बेठे पाठ करी जांदे माई रादा इना दा बड़ा ही ख्याल रख दियते रात नूं कई वार उठके पूरी उते देयों दियों एक वारी माई जी दे चेत विच ख्याल आया के पूरी ता रात विच कई वारी उते देई दी है पर फेर लह लह जान दी है एह गल सोच के माता रादा ने खदरदा लम्मा चोड़ा सीता ते ज़द राती संत जी पाठ कर रहे सन बेठ्यां बेठ्यां उना दे गाल पादता ज़द संत जी महराज अमरत वेले पाठ करके उठे ता माता जी नुँ आख्या माई अज सानू की बना दताई एक दिन माई रादा ने ख्याल करके के हर वक्त पाठ करदे हन सीस ठाक जानदा है संता दी थाली विच मक्षन राख देता संता ने माई जी नुँ आख्या माई जी साड़ा बचन रुखी सुकी खाके रहनदा है मक्षन चोकलवो माई जी ने बचन मान के मक्षन ता चोकलया पर मान विच बड़ा दर्द पैदा होया इनना पाठ करदे हन पर प्रशादा टबरदा ही शकदे हन ताने हे अते ताने इनना दिक माई माता जी दी होरता कोई वहन लगी होन सेर दर्दते शाम रंगनू नाउ डीकया करन दूजे चौथे देन बाहों फड़के केसी शनान करादया करन अते तालू खूब मक्षन नाल चासदया करन एक दिन जाद माई रादा एस तरहां प्रेम कर रही सी ताद सांत जी महराज ने आखेया माई तुसी साधे नाल बड़ा प्रेम कर दे हो किद्रे तुसी साधे पिछले जनम दी माता ही ना होवे हर जन परवार सदार है इक की कुले सब जगत शडावे इस तरहां प्रेम आते साध गुरू जी दे पाठ दी हाजरी विच नौम ही ने गुजर गए करतार दे होकम विच माई रादा दे वड़े पुत्तर सुंदर सेंग ने अचन चेत ही चड़ाई दी त्यारी कर ले सांत जी महराई दा एसनाल बड़ा प्रेम सी पास बेठे सुखमनी साहिवदा पाठ कर दे रहे आते एवी नाम रांग विच मस्तरे हा जाद चलानें दा वक्त आया ताद सांत जी ने ऐस दा सीस आपने गोटे ते राखले आते आख्या प्रेमिया बोल वाहि गुरु पाई सुंदर सेंग जी ने तैन वारी वाहि गुरु वाहि गुरु आख्या अते सदा लई अकाल दे चर्णा विच अपेद हो गया ससकार दे मगरों सांत जी महराज ने अपने मितर दे नमेत आप पाठ रखे आते सारा पाठ आप ही कीता दसमें दिन पोग पया अतोट लंगर वर्ते आ कडा परशाद दे कडा ही त्यार करके सारा दिन साज संग तते गुरु गुरु बेनु शिकाया सांत जी महराज सारा देन अपने मितर दे अखीरी टहल विच हाजर रहे अते माई पाई नु परशाद वरतां दे रहे रात दे वक्त सिरी गुरु गरंच सहब जी दे कमरे विच जाब राजे अते अमर्त वेले अशोप ही पूरी मोटे ते राख के चले गई कांड दस्वा मारू महला पंजवा अल्है अग्म खोदाई बंदे शोड़ ख्याल दुनिया के तंदे होई पैखाक फकीर मुसाफर इहो दरवेश कबूल दरा साच निवाज कीन मुसल्ला मनसा मार निवार हुआसा देह मसीत मन मुलाना कलम खोदाई पाक खरा सरा सर्यत लेकं माव हो तरीकत तर्क खोज तोलाव हो मार फत मन मार हुआ बदाल्ला मिलो हो हकीकत जित फिर ना मरा कुरान कतेब दिल माहिक माही दस आवरात रखो बाद राही पांच मर्द सिद्क ले बद हो खैर सबूरी कबूल परा मक्का मेहर रोज्जा पैखाका पेस्त पीर लफज कमाई अंदाज्जा हूर नूर मुस्क खुदाया बंदगी अलह आला हुजरा साचक मावै सोई काजी जो दिल सुदै सोई हाजी सो मुल्ला मल उन निवारै सो दरवेस जिस सिफत तरा सब्बे वकत सब्बे करवेला खालक याद दिलै मह मौला तस्वी याद करो हो दस मर्दन सुन्नत सेल बंदान बरा दिल मह जानो सब फिल हाला खेल खाना बेरादर हमू जंजाला मीर मलक उमरेफा नाया एक मुकाम खोदाई दरा अवल सिफत दूजी साबूरी तीजै हले मी चौथै खेरी पंजवे पंजे एकत मुकामे एह पांजवगत तिर्य परपरा सगली जान करो मौदीफा बाद अमल शोड करो हाथ कुजा खोदाई एक बुजदेव बंगा बुर्गु बर्खुरदार खरा हक हलालब खोरो खाना दिल दर्याओ तोवो मैलाणा पीर पशान पिस्ती सोए अजरा इल ना दोज ठरा काया किरदार अवरत जिकिन्ना रंगत मासे मान हकिन्ना ना पाग पाग करह दूर दिस्सा साबत सूरत दस्तार सिरा मुसलमान मोम दिल होवै अंतर के मल दिलते तोवै दुनिया रंग न आवे नेडए जव कुसम पाट क्यो पाक हरा जा कव मेहर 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 वन्ना सोई मर्द मर्द मर्दाना सोई सेख मसाइक हाजी सो बंदा जिस नजर नरा कुदरत कादर कर्न करीमा सेखत मुहबबत अथा हरहीमा हाक हुक्म साच खुदाया बोज नानक बंद खला सतरा सिरी पंजा सहिव जी दे दर्शन एबटा बादतों पंजा सहिव जान्दे जान्दे कुदरत ने संतानों शाहदी टेरी अटका लिया एथे कर्तार ने प्रे मते गुर्बानी दे पाठ दा नौ महीने एक अदुती चकर चलाया अचेत ही पाई सुंदर सेंग जी जे चलाने ने एस अतोट लहर वेच ठोकर मार देती चेत पामे कई वारी अग्गे भी उप्राम हो जान्दा अते सांत जी महराज कदी-कदी इशारा भी कर देंदे दर्या चलदे पले अते फकेर रमते पले परहुन सांतांदा चेत डाड़ा उप्राम हो गया अते पंजा सहव दे दर्शन दा पुराना संकल्प जाग उठेया उन्हाने ठान लिया के अपने मित्र दा पाथ संपूर्ण हुंदियां ही पंजा सहव पौज के सातगुरु नानक देवजी महाराईदी चर्ण तूड मस्तक ते लौनी है अते पंजे सहव दे निर्मल जाल विच इशनान करके तान मन ठंडा करना है शाहदी टेरी सचे पात्षाहदे कमरे नू जैस विच सांत जी बिराज दे सान दो भूहे सान एक वड़ादर वाज्जा जो वेहडे विच खुलदा सी अते एक शोटी मोरी जो बाहर वाल निकल दी सी आपने मितर दे दुसेरे ते जग वाली रात सांत चौप चुप पीते ही दो वजे पिशली मोरी थानी बाहर हो गए आते सिद्धे पंजा साहव अपड़ गए हिर देवेच साथ गुरु नानक देव जी आते मरदानें दी तस्वीर बज गई आते मोखतों तान गुरु नानक तान पाई मरदाना आपने आप ही निकल नन लाग पया सिरी पंजा सहव वेच अगगे ही सांगतां दी गहमा गहम लगी होई सी सरबात माई पाई तान गुरु नानक तान गुरु नानक दी तोन उठा रहे सी अते अमर्त कोंड वेच अपना तानमान सीतल कर रहे सन कई प्रेमी साथगुरु दे पंजे दे सामने जाके बड़ी शर्दा अते प्रेम सेथ अमर्त ले रहे सन एह निजारा देख के सांत जी महराई दा मान होर वी साथगुरु नानक देवजी दे चर्ना नाल लेपट गया अते एकविस माद दी रंगन विच रंगया गया कौज समा एस रांग विच बीतिया फिर अमर्त कोंड दी सोबा जैस दे हेटले पत्थर अते मच्या एक एक करके नजर आ रहियां सान ने माननू खेच लिया दस्तार परना अते पूरी कंडे ते राख दे बड़े आदब नाल वेच उतरे अते अमर्त जाल विच टुबे लाई तानमान विच ठांड पई फिर दरबार सह दे बाहर एक गुठे बैठ के नाम सिमरन विच जोट पई थोड़े चर मगरों सिरी दरबार सह वेच कीरतन रांब हो पिया एस ने होर पी सांत जी नू रास विच मगन कर देता देन चड़े कीरतन दा पोग पिया अते अरदासे मगरों सांत जी लंगर विचों जाल पानी शाक के वली कंडारी दे अस्थान वाल टोर पई इस बिखडी काटी दे चड़ दे चड़ दे कदम कदम ते तान पाई मरदाना मुखों अपने आपन प्यार निकल दा सी वाह वाह पाई मरदाना इना ते हाया हुंदेया होया वी सचे पात्षादा हुकम मन्या ते तैन वारी मान दे परे हंकारी वली कंदारी दे कबोल सहे विचारे मरदाने दी की ताकत सी एह ता चोजी सातगुरु जी दी आपनी खेड सी जिन्ना ने हंकारी फकीर दारू करन लई पाई मरदाने नू एह ताक्त बक्षी जाद सांत जी महराई तोर पहाडी दी टीसी ते चड़े ताद वली कंदारी दा ओस वेले दा नक्षा सामने आ गया खिच्मा चेहरा, क्रोध परे नैन, गुसे नालकंबदा सरीर, मानदा मता होया फकीर, साथगुरू नानक देव जी उते पहाड़ दा पहाड रेहड रिया है रिद्धी सिद्धी विच पुल्या होया नहीं जानदा के आप खुदा नानक नरंकारी नाम तरा के ऐसदे पागान वे थे पहुंचिया है अते ऐसदा रोग दूर करके ऐसनू असल फकीरी दी सूज कराउनाया है हुण सांत जी महाराज दी निगापंजेवल पई हेठा साथगुरु जी दी तिजया सवी ते सुंदर मनमुहनी सूर्थ नजर आई पहाड़ दा टुकड़ा बिजली दी तेजी नाल आरेहा है साथगुरु जी ने सज्जा पंजा खड़ा कीता है शुंदे सार ही पत्थर मौम हो गया अते नाल ही नाल वली कंदारी दे कुंड सारा दा पानी हेठा वहत उरिया अते विचारा वली कंदारी वली दी थां फूक निकली खल वंगन निरास्ता दा अवतार उपर खुलोता नजर आउंदा है एह अधुत्ती अंतर मुखी दर्शन देख के सांत जी महराज तान गुरु नानक तान गुरु नानक दी तुनी विच अलमस्त हो गए पहाडी दे अक पासे वाले कांथ बैठ गए अते किन्ना चरही सात गुरु जी दे ब्यांत गुणा विच लीन टिके रहे छाम दे वक्त हेठां के लंगर विच परशादा शक्या अते रात दे वक्त बिराज गए दूजे दे हाडे सारा देन पंजा सहव अनांद लेया अते शाम दे वक्त मान सुरोवर वाल तोर पै एदर माई रादा अमरत वेले जाद सिरी गुरु गुरान्त सहव दे कमरे वेच गई तां सिरी गुरु गुरान्त सहव दी ताब्या ओमन मोहनी सुर्त पाठ कर दी नजर ना आई जाद गहो नाल देखे आताद नजर पे आके अजे सिरीगुरु गरांत सहीवजी दे प्रकाश भी नहीं होए अधे बाहर वाली मोरी भी खुली है पहिला ता माई ने समझा के संत कल जगर जे में करके ठके होन दे कारण चेर के उठे ओन गे अते हजे बाहर शिनान पानी करन गे होन गे बहुत चेरोडी किया पर जाद देन ही चड़ गया ता मान विच खोप एं लग पई के किदरे पांची उडारी ही ना मार गए होन सादा फकीरां दा की है मौज आई ते ठीके रहे मौज आई ते कूज कर गई एक ता माई देले विच पुत्तर दे विजोग दा साल सी दूजे पासे सांत जी महराई दा विशोडा हूंदा नजर आया बड़ी व्याकल हो के अपने पती गुर्मक सेंग अते शूटे पुत्तर जीवन सेंग नूँ खबर कीती सांत जी अपने कमरे विच नजर नहीं आउंदे किदरे टूण पाल करो प्रेमिया ने को जो होर सत संगी नाल लए एक दो देन दूर नेड़े दे पहाडी कंद्रा विच खोज कीती पार सांत जी ना मिले फिर ख्याल आया के किदरे पंजा सहवना चले गए होवन प्रेमी ओथे वी गए पर जद पड़ताल कीती ताद पता लगा के पूरी दी दस्तार तेड़क शहर आते शोटी कमली वाला एक सादू रात ठहर के दूजे दन किसे वेले किदरे अगे चला गया है प्रेमी ता पंजा सहव दे दर्शन करके नराश हो कर नू मोड़ाए परोद्रों सांत जी पहार दियां गलियां दे रास्ते मान सहेरे हुंदे होए दो मेल पहुँच गए पूर्न इकांद सिमरन दो मेल जैस दा दूजा नाम मजफर अबाद है कश्मीर दा एक बड़ा सुन्दर ते शोटा जेहा कसबा है एक पासों द्रियाए जेहलम सिरी नगर बारा मूला उडीतों हुंदा होया सडक दे नाल नल पहाडां विच साप वांग कई वलंगडे खांदा आंदा है दूजे पासे उएस नो किशन गंगा हसदी हसदी मिल दी है दोहा पैन पर आवांदा मिला पैक बड़ी रमनी का ते सुन्दर पहाडी दे हेट हुंदा है ठीक ऐस पहाडी दे उते एक बड़ा सुन्दर गुर्दवारा है जिते के हर वक्त लंगर वर्तदा है आते कई गुफामा सादुन दे कांद सिमर्न वास्ते बढ़िया हुंदा हन अस्थान इननों बड़ा ही पसांद आया मौज विचा के किशन गंगा दे किनार यासन जमा के बैठ गए संत पीम सेंग जी जो उहना दिना वेचे सगुर्दवारे नहीं दे सान शाम दे वक्त जालपानी वर्तन वास्ते द्रिया दे किनारे गए उनने सांत जी महराज नू समाद्य स्थेत देखे गउर्दवार या के महांत दया स्यंग जी कोड़ जेकर कीता ए बड़े ही प्रेमी पुर्ष सान उसे वेले द्रिया दे किनारे वाल टौर पैयते सांत जी महराज नू बड़े प्रेम नाल गुफा वेच ले आये एक दो देन तां सांत जी महराज गुफा विच रहे फिर अपना इरादा आशा द्रिया किशन गंगा ते एक चुगी पौणदा प्रग्ट कीता महांत साहब अते सांत पीम सेंग जी ने बड़े प्रेम नालो थे एक सुन्दर कुटिया पवाद ती सुन्दर जालदा किनारा गुरूदा लंगर ते रास परी इकांत जिते के सोते सेदी ही समधी लग जावे सांत जी महाराज कई महीने एथे नाम सिम्रन कर दे आते बलिहारी कुदर्त वस्यादा अनांद मान दे रहे एक देन नाम सिम्रन विच बेठेयां बेठेयां सांत पाई राम सेंग जी दे दर्शन दे खेच होई आख दे हन के तुहाड़ा दा सानू नाम कटवा के शेती मिलन दा बचन सी पर होनता किन्ना चेर लंग गया है असी अपने बचन उन सार किन्ने चेरतों स्याल कोट शाड़ के थमाली आई बेठे हां दूजे देन ही संत जी अमरत वेले महांत साहब अते संत पीम सेंग जी तो विदा होके तौर पए अते कोहाले दे राते कोहमरी पहुंचे कोहमरी पहार दी सुंदरता ते ठंड ने परेजना कीती के कोज देने थे बिलकुल एकांत सिमर्ण दा रंग मानिये ते पहार दी किसे ऐसी चोटी ते जा बैठीये जिते किसे बंदे दी जात भी नजर नावे एह संकलप तार के सांत जी महाराज ने एक कोरी कुन्नी मिट्टी दा शोटा बरतन लोण अते तीलाँ दी डब्बी अपने नाड लेलाई के जादव कदी पोख बहुता जोर पावेगी तां द्रखतां दे पत्ते यों बाल के शाकल्या करांगे अते पेट पार लवांगे एक बड़ी कांद पहाडी लब्बी जैस दे सिखर ते एक सुन्दर चश्मा सी कई मेल के से बादी दा निशान भी नजर नई सी आउंदा सांत जी महराज बड़े परसान हो बैठ गए के हुण पूरने कांद विच सिम्रन दा संकल्प पूरा हो जावेगा तैन देन एक रास नाम रंग विच खूब हुलारे लए चवथे देन की वेख देहन के एक माई मक्की दे दो मोटे मोटे परशादे उते सरों दा साग लई बैठी है सांत जी महराज ने हैरान होके पुछया माई तूं कि थों एथे तां दूर दूर ती कर कोई बास्ती नजर नहीं आउंदी माई ने बड़े प्रेमनाड उतर दिता महराज एह जेहडी दो को मेर उची पहाडी नजर आउंदी है उदे उले मेरा शोटा जया मोडा है साड़े नेड़े तेड़े सवाई इस चश्में दे जित्थे के आप बैठे हों होर के ते जाल नहीं मैं हर रोज जाल परनाओ दी हां तैन देन आप नू एसे था बैठा देखिया अज मेरे देल वेच ख्याल आया के तो हाड़े वास्ते प्रशादे लेयावा सो ए मकी दे प्रशादे अते साग हाजर है कृपा करके शाक लगो सांतजी महराज ने दो में हाथ ख्या करके प्रशादे हत्था लेल ए आते बड़े प्रेमनाल शाके पिछों चशमें विच्छों बौकनाल जाल पी शाक लेया जद माई चली गई तां सांत जी महराज ने सोचया के करतार दी नेत वेच परालब्द पोग हर थांते आ पहुँचदा है आते उस दे हुकम वेच जीवान दा भी मेल हो जान दा है चलो हो नगे चलीगे कुनी पहाडी ते ही शाड़ देती आते हेठा उत्तर के रावलपिंडी दा रह लिया सांत सिदे रावलपिंडी आ पहुँचे आते तोप खाने दे पास कोज देने को गुफा वेच गुपत रहे एथों दो पेरन दे रास्ते मगर उन्नी सो पंजाब भी करमी सान ठारा सो तरान्ने में इसे भी वेच थमाली सांत राम सेंगरी पास अपड़ गए जो कोज चेर तो इनन दी तीबर उडीक वेच सान कांड ग्यारवा फ्रिदा साहिब दे कर चाकरी दिल दी लाहे परांद दर्वेसानों लोडी ए रुखांदी जीरांद थमाली तों कनो हे जाद सांत जी महराज थमाली सांत पाई राम सेंग जी दे डेरे अपड़े ताद पाई राम सेंग जी इनननों बड़े प्रेमनाड मिले कोट के जफी विच लेले आते कहन लगे तुसां बड़ा चेर लाया नाम कटा के किथे किथे रहे महराज ने सारी विथया आख सुनाई फिर पर शादा शाख के बिराज गई थमाली पेंडवेज कलर तों चार मील दी वेथते दो पेरन कलर दी सड़ कोपर सेख जिमी दारांदा एक नगर है एथे ही बहादर जर नेल सरदार हरी सेंग जी नलवा दे सोहरे सन पेंड़ दे सारे माई पाई साथ सांगत दे प्रेमी सन सांथ पाई राम सेंग जी ने इन अदा प्रेम वेख के अपना देरा एथे पेंड़तों दो को सो कर्म दे फासले दे एक सुंदर कांत थां वगदे जाल दे किनारे बना लिया सी एस दे सेवक सांथ पाई जिवाहर सेंग जी अतोट लंगर जारी राख दे अते आए गए साथ सांथ मुसाफर दी बड़ी टहल कर दे संथ जी महराज कोज चेर एस प्रेम अते सेवा पावदी लहर विच रहे एक दिन संथ पाई राम सेंग जी नाल गुर्दवारे दे बाग विच बैठे सी प्रेम दे बचन हो रहे सन बचन बिलास कर देयां कर देयां संथ जी महराज ने आख्या के साथे चेतवे चहुन अतोट एकांत सिमरन करना दा तीबर संकल्प है पाई राम सेंग जी ने जवाब दिता के साथे ऐसे लाके विच दो डेरे हन एक थमाली जिते आप बिराज रहे हो ते दूजा कनोहा जो एसे दो मील दे फासले ते कलर चोहा खालसा दी सडकते है कल अमर्त वेले चल के तुहानू कनोहे दे डेरे दा दर्षन करवा देयांगे फिर दोहा स्थाना विच्चों जेड़ा आप दे पसान दावे ओथे आपना इकांत सिमरन दा संकल्प पूरा कर लेना दूजे देना मर्त वेले संत जी महराज संत पाई रामसंग जी नाल कनोहे वाल टोर पए ठंडे ठंडे कनोहे पुझ गए हाते गुर्दवारे विच्च जाड़ेरा कीता कनोहा सिखान दा एक पुराना पेंड है सारे नगर वासी जीमिंदारी ते गुजारा कर दे हन नाल नाल कई सजन शाहु कारे यते दुकान दा वी कामकाज कर लेंदे हन पेंड़े नालों एक बड़ा पारी कास पानी दा नाला लंगदा है जैस वेच सोमे होन करके पानी सदा ही रहिंदा है खास गुर्दवारे वेच एक बावली है जैस दे दो हेसे कीते होई हन एक पानी पीन वास्ते ते दुजा इशनान कर न वास्ते होर वी था था कई खूँ अते चश्मे हन गल की एस नगर वेच तोट खुले पानी दी बड़ी मौज है नगर दी बादी दे नाल ही एक उच्ची टेकरी ते सिखां दे वक्त दे पुराने केले दे निशान हन अते पेंडवी आले दुआले दी जमीन नालों उच्ची थां ते बाद है नगर दी बादी आते कलर चोहा खालसा दी सड़क दे विचकार पुलाहियां दी एक बड़ी कणी चंगी जो सड़क दे पेंड़ तो बड़ी नीवी है एथे देन दीवी दे कोज सजने कांथ सिमरन वास्ते बैठ जानता किसे नूँ दूरों पता तक नहीं लगदा पाणी दी खुल अते कांथ चंगी करके संत जी महराज नू ताब करन लई कनोहा पसंद आ गया आपने संत पाई राम सेंग जी नू बेंती कीती के साड़े वास्ते ए था अनकूल है एस नगर वेच ठीक तरमसाला दे सामने पाई वजीर सेंग जी दा कारसी इनना दी सुपतनी पाग परी आए गए सादू दी बड़ी सेवा कर दी आपने सुबावन सार ए माई बड़े प्रेम नार संत जी महराई दी सेवा वेच लगपई करतार दी नेत माई दा निका लड़का बिमार हो गया माई दे हिर्दे वेच संत जी महराज पासों अखांड पाथ रखाउन दा संकल्प पैदा होया उसने अपने पती पाईवजीर सेंग जी नार सला करके संत जी महराज पासों खांड पाथ रखाउन दी बेंटी करू एकल्ले ही ये खांड पाथ करना पाईवजीर सेंग जी अपनी सुपतनी दा प्रेम पूरा करन लई सांत पाई राम सेंग जी पास गए ते आखेया साड़ा प्रेम है के सांत जी महाराज पासो खांडपाथ रंब करवाईए वो ता किसे नाड बोल दे चाल दे नहीं ना जानिये साड़ी बेंटी परवान करन जाना करन सांत राम सेंग जी ने आखेया तुसी खांड़ पाठ दी समगरी त्यार करो, सानू निश्चा है के सान्त जरूर खांड़ पाठ करनगी, जाद समगरी त्यार हो गई, ताद पाई वजीर सेंग जी, सान्त पाई राम सेंग जी पास डेरे गए, अते सान्त जी नू बलावन लई बेंती कीती, उन्ना ने आख तुसी आप जावो अते जाके खांड़ पाठ रखंदी बेंती करो, सान्त आप ही तो हाटे मगर तोर पैनगे, सान्त जी महराज हर रोज अमर्त वेले शिनान करके, कास विच केसे कांत जगा बैठ जान दे, अते एक रास सिमरन विच लग जान दे, दुपहर दे वेले गु पाइवजीर सेंग जी ने चेत विच ख्यालतां कीता के महापुर्ख किसे नालवी नहीं बोल दे, मेरी बेंती दा जवाब ना जानिये, देन के ना देन, पर अपनी सुपाग सुपतनी दे प्रेम दा बदा होया, सान्त पाई राम सेंग जी दा बचन मन के, सान्त जी आठ वजेदा वक्त सी, सान्त सिमर्ण विच लगे होय सन, एस ने दूरों ही देख के डर्दे डर्दे बेंती कीती, महराज गुर्दवारे विच खांडपाथ रखवाणा है, दर्शन देवो, सान्त जी महराज ने एसनों उत्तरता कोई ना दिता, पर एस दे गाल सुन दे ही ओठ खडोते, आते एस दे मगर मगर गुर्दवारे साहिब विच आ गई, पाईवजीर सेंग जी ने कारजा के अपनी सुपतनी नू एह खबर सुनाई, माई पाग परी ने अपनी बेंती पूरी होन पर करतार दा शुकर कीता, कड़ा परशाद त्यार कीता होया सी, गु आत थां कॉंबटिक आया गया, अते सिरीगुरु गरंथ साहिब दे एक पासे पांज गरंथी दी पोथी प्रकाश कीती गई, गरंथी सेंग जी ने सांख पूरिया, एह खबर के नवे सुहने जवान महापुर्ख, जो हर वक्त सिमर्ण वेच मस्तर इंदे हन, अते किसे ना आलवे गल बात नहीं करदे, पाठ अरांब करनगे, सारे पेंडवेच बिजली वांगू फैल चुकी सी, गरंथी सेंग दे सांख पूर्ण दी ही देरी सी के सारे प्रेमी माई पाई गुर्दवारी विचा गई, अते अंदर तेल तर्न दी थांवी ना रही, सांत जी ना सोद के, सिरी गुरु गरंथ साहिब जी महराज जी दी ताब्या साज गए, अते पांज गरंथी दे पाठ वाला सेंग वी आपने पहरे ते हाजर हो गया, सांगत दे कतर होन ते गरंथी सेंग ने अरदासा सोद दे आते ठीक दासवजे खांड पाठ अरांब होया, सांत जी महराज ने बड़ी उच्ची अते रसीली सौर वेच एक को अंकार सत नाम करता पुर्ख दी तोन उठाई सारे माई पाई सौन के मोहित हो गई जाप जी साहिब दे पाठ मगरूंकडा प्रिशाद वर्तिया अते कोज प्रेमियां तो शोट सारे माई पाई आपने करों करी तोर पै पर एस रसीली अवाज दे गूँज नाल ही गई अते अद मेल तो सुनींदी रही होन ग्यारां वजिदा वेला हो गया एक प्रेमी पाठी बदलन लई सिरी गुरू गरांत सहव जीदी ताबिया विचाया पर सांत जी ने हाथ नाल इशारा कीता के अजे असी होर पाठ करांगी एस तरह फिर दो वारी बदलन दा जतन कीता पर सांत जी महाराज पहिलना वांगू ही इशारा करी गई बड़ी मुश्कल नाल सांत पाई राम सेंग जी दे जोर देवन पार चार को वजे कड़ी को उठे जाल पानी शक्या ते फिर पाठ वेच जोट पई होन रात दे आठ वाज गए अते साध संगत ने वी एह परतीद कर लिया के महापुर्ख सारी रात पाठ आप ही करनगे होन बदली वास्ते कोई ना जावे साब ने सामद लिया के जाद लोड पवेगी ता आप ही शैने वजा दे वनगे फिर सहारा दे दियांगे बस होन की सी प्रशाद शकन दे मगरों पेंड दे सारे माई पाई गुर्द वारे विच खिचे होए चले आए रात दे बारां वाज गए फिर दो तैन चार दा वक्त हो गया पर सांत जी उसे उच्ची अते सुरीली सुर विच पाठ करी गए गुर्बानी दा पाठ अते ऐसी मनमोहनी वाज के केसे दावी जी ही लणते नहीं सी करदा पर चार वजे हाली किरसान लोक में दूरी दे कार्ण चले गए खेतां विच हालता जा जुते पर चेत गुर्द वारे वाल लखे चे आ रहा इना गुर्मखान दे पागानू संतजी महराई दा पाठ उस एकांत समे सपस्ट एक-एक मेल ती कर सुनींदा सी हुन सवेर होई शे वजे दा वक्त होया एस समे संतजी महराज ने शेने वजाए एक प्रेमी ने पाठ ले लिया संतजी गुर्द वारे तो बाहर गई आते थोड़े चेर मगरों सौज शिनान करके फिर पाठ ते आ बेठे हुन संतजी महराई दा एक रास चौंकडे ते ही सारा देन आते सारी राथ पाठ करन दा संकल्प सी पर संतपाई रामसेंग जी ने फिर जोर दे के चार वजे जालपाणी शक्न वासते उठा लिया कडी को वेचहीं जालपाणी शक के बाहरों होके आते पाठ शिनाना करके संतजी फिर पाठ ते बैठ गई अते तीसरे देन स्वेरे शे वजे पाठ दा पोग समावत कर दिता प्रेम मई उची वाज आध तों लेके अंत तीकर उसे सुरवेच रही जरावी टिली नहीं होई संत जी महराई दा पाठ इन्ना तेज सी के पोग चार वजे ही त्यार हो जांदा पर पाठ दा पिशला हिसा संत जी महराज ने माई पाग परी दी बेंती करन पर के महराज पोग देन चड़े पाउना है लमकाद ता पुलाहियां दी चंगी वेच अखांड पाठ दे पोग मगरों संत पाई राम सेंग जी थमाली चले गए अते संत जी महराज एक दो देन गुर्दवारे वेच ही रहे माई पाई दर्षन करन लई जादा आउन लग पए एस लई एक देन अमर्त वेले दो वजे शिनान करके अशोप ही पुलाहियां दी चंगी वेच जा बेठे एस चंगी वेच एक बड़ा पारी साप रहिंदा सी एस साप दे डार दे मारे कोई सरीर पुलाहियां वेच नहीं सी जानदा एक वारी एस साप ने कल्लर अते चोहा खालसा वाली सड़क भी बांद कर देती सी कई वारी राह जान वालेंदे मगर दावडिया एसलई राही साड़क शाड़के दूरों वला पांदे होए थमाली वाले खेतां विच्चों ही होके लंगन लाग पई एस सरपदे स्रीर विच्चों एक खास किसम दी वाशना उंदी सी सापदे डारदे मारे चंगी वालता कोई जानदा ही नहीं सी किसे नू की ख्याल सी के संत जी ऐस विच गुपत हो गई हन पांच दिन माई पाग परी अते पाई वजीर सेंग नू कोई पता न लगा विचारे व्याकल होई होई परशाद लेके कई थां टूंड पाल करन पारन रास होके मोड़ाउन एक दिन पाई वजीर सेंग किसे मोडे छोटे पैंड गया अते मोड़ दी वारे पुलाहियां दी चंगी दे कनारे अपने खेत विच फेरा मारन लई आया खेत विच तुर्दियां तुर्दियां ऐस दी निगा पुलाहियां दी चंगी वाल पै गई की वेखदा है के पूरी दी दस्तार वाला एक सादू चौंकडी मारी समादी अस्थेत एक पुलाही दे पास बेठा है मानविच तार खड़क गई के एहे तां सांत जी महराज हन पाई वजीर सेंग दौड़िया दौड़िया सांत जी महराज वाल गया अते जांदा ही चरना पर टह पया अते बड़े वेरागवे चाख्या महराज जी सानू बड़ा दोश लगा असी खांदे पींदे रहे अते आब पांच दिन पुखे ही रहे सांत जी महराज ने प्रेमी नू बड़े प्रेम नाल चरना तो उठाया ती आख्या पाई कि तुहाड़ा कोई दोश नहीं है तुहानू ता साड़ा पता ही नहीं सी हुन पाई वजीर संग दे देल वेच ख्याल आया के महराज जी ता पांच दिन दे पुखे हन ते मैं अजे एथे बेठा हां ख्याल अंदे ही दोड़ प्या अते कार आ पहुंचा अपनी सुपत्नी पाग परीनु आख्या पागाँ वालिये हुन देग चा तरन दा वक्त नहीं सांत जी महराज पांच देन दे पुखे पुलाहियां वेच करतार दे रंग वेच मस्थ हन शेती फुलका पका के चूरी कोट दे पत्वंती ने बडी शेती चूरी तियार कर दिती अते पाई वजीर सेंग जी पुलाहियां वेच ले गए जान्दियां ही बेंती कीती के महराज जी शको सांत जीने प्रेमी दा प्रेम देखके प्रेम नल चूरी शकी अते कुझ जलपान कीता परशाद शक्दियां शक्दियां ही संत जी महराज उते तौपा आगई इह देखके पाई वजीर सेंग दे हिर देविच शपर पौणदा फुरना होया उसे देन संत पाई राम सेंग जी पास थमाली जाके बेंती कीती संत पाई राम सेंग जी प्रेमी दे नाल आए आते संत जी महराज नाल सलाह करके पाई वजेर सेंग जी नू शपर पाउंदी आग्या लेदती आग्या मिलन दी ही देर से पाईवजीर सेंग जी ने शपर पादता आते सांत जी महाराईदा पुलाहियां दी चंगी विच पका आसन लाग पिया एक दिन सरदार बूटा सेंग जो पाईवजीर सेंग जी दे शोटे पाई सान चंगी वाल सांत जी महराय दे दर्शन लई आए अजे शपरतों को जो दूर ही सान के उन्ना ने एक बड़ा पारी सर्प देखिया देख दिया ही देल देहल गया दौड के पेंड़ दे गुर्दवारे वेचा के शोर पाया पुलाहियां दी चंगी वेच सादूनू साप खा गया है बहुत लोग के कठे हो गया ते चंगी दे बाहर आख लोते पर डर्दा मारे अंदर कोई न जावे सांत जी महराज ने दूरों ही वाज जिती डरो नहीं साप चला गया है ओता दर्शन देनले आया सी होन नहीं आवेगा ए सोन के प्रेमियां दा तरवास बज गया अते सारी संग्त ने चंगी वेच सांत जी महराज दा दर्शन कीता हते करतारदा शुगर कीता के साद उनू सापने नहीं खादा कांड बार्वा एको अंकार सत्गुर परसाद राग सुही बाणी सेख फरीद जी की ताप ताप लोहे लोहे हाथ मरो रा बावल हो ईसो सहलोरा तैसे है मन मेह की आरोस मुझे अवगन सहना ही दोस तैसा हिब की मैं सार न जानी जो बन खोई पाथ है पचतानी रहाओ काली को इल तू कित गुन काली अपने प्रीतम के हो बिर है जाली फिर है बिहून कत है सुख पाए जा होई किरपाल ता प्रभू मिलाए विदन खुही मुंद एकेली ना को साथी ना को बेली कर किरपा प्रभ साथ संग मिली जा फिर देखा ता मेरा अलहो बेली वाट हमारी खरी उडीनी खन्यहो तिखी बहुत पीनी उस उपर है मारग मेरा सेख फरीदा पंथ समार सवेरा पारी सहजत पस्या होन शपर पै गया अते संत जी महराज दा पुलाहियां वेच ही रहन दा पका इरादा हो गया नगरवाल कदी वी ना आउन अते दिन रात एथे ही नाम सिमरन वेच लगे रहन पाईव जीर सेंग जी दो वक्त बड़े प्रेम नाल परशादा ले आया करन एसनु संत जी महराज जी ने एक दिन बड़े प्रेम नाल आख्या के साड़ा परशादा अपनी खेती दी कमाई दे आन दा ले आया करो जो दाने लेने देने दे लोकां पासु आउंदे हान हो आट ही रख्या करो पाई तर्म केरत दे आन नाल सुरत सिम्रण वेच चंगी लग दी है पाई वजीर सेंगने बड़े आदब अते शर्दा नाल आख्या साथ बचन शपर वेच उपरता शान सी पर पास्यां तो तौपदा ओला नहीं सी सांत जी महराज सारा देन समादी अस्थेत एको चौंकडी बेठे रहेंदे सूर्ज दे चड़न अते दुपहर टालन मगरों स्रीर ते तौपदा पैंदी पर सांत जी एक रास अपने आसन ते ही ठीके रहेंदे जेठ हाड़ दे देन सान तौपदे लू नाल स्रीर काला स्याह हो गया माई पागपरी जो के कई वारी दर्शन करन जन दी दूरों ही बेनती कर दी के महराज शामे हो बेठो पर संत जी चौप कर रहेंदे पाई वजीर सिंग जी ने इह हाल देख के एक दिन संत पाई राम सिंग जी पास जाके बेनती कीती के तौपते लू करके संत जी महराज नो बड़ी खेचल रहनदी है आग्या होवे तान्दास एक कुटिया पादेवे संत राम सेंग जी संत जी महराज पास पलाईया वे चाया ते आखिया महराज चंगा होवे जी एक कुटिया बन जावे असी भी ताए थे आके तो हाटे पास बैठिया करांगे सांत जी महराज ने उतर देता तो हाटीर जाए थोड़े दिना वेची ही टाए उच्छी जगा उते कुटिया त्यार हो गई एक दिन पाईव जीर सेंगने के से कम वास्ते पेंड तो बाहर जाना सी तोर्ण तो पहला सांत जी महराज पास हाजर होया आते बेंटी कीती महराज आज मैं किसे कामले पेंड तो बाहर जाना है आग्या होवेता मेरी सिंगनी हजूर्दा पशादा लेयावे महराज ने किहा चंगा पहले बारां देन माई पाग परी दोरो ही महराज जीदा दर्शन करके चली जान दी होन तेर्वे देन साथगुरू ने अपनी मेहर नाल परशादा लेयाँदी सेवा बख्षी जेस वक्त माई परशादा लेके आई ताद सांत जी महराज एक नमे टोए दे पास चंकडी सजाई बेठे सान माई ने जालते परशादा टिका के एक पासे रख दिता अते सांत जी महराज दे हाथ तो आउन लगी सांत जी महराज ने किहा के जालत दूरों काहुं लियो नासी असा एत्थों ही जाल कड लिया है असा पत्थर दे ठीकरी नाल एह टोया बनाया है अते करतार ने बड़ा मिठा ते सोना जाल पेज दिता है माई पाग परी परशादा शिका के कार चली गई शाम दे वेले पाई वजीर सेंग जी सांत जी पास आए महराज ने आख्या पाई वजीर सेंग करतार ने सानु एक सोनी बावली बख्षी है जे करेस बावली दे उते एक कुटिया पै जावे आते एक तख्थ पोष बन जावे तादसी एते सिरी गुरु गरंथ साहिव दा प्रकाश कर लिया करिये दो दिन वेच कुटिया भी बन गई आते तख्थ पोष भी त्यार हो गया महराज बड़े परसान होया ते बावली उते तख्थ पोष डाह के सिरी गुरु गरंथ सहब जी दी शोटी बीड़दा प्रकाश कर लिया एक दिन पाईव जीर सेंग जी ने बेंती कीती महराज जे होकम होवेताएं का खुफ पोट लईए सांत जी महराज ने आख्या साथ बचन पाईव जीर सेंग जी ने कारा के अपनी सुपतनी नाल गल कीती के सांत जी महराज ने खुफ लौंदी आग्या दे दिती है पागाँ वाली ने आख्या देरी ना करो हुने ही मजदूर ला देवो उसे वेले मजदूर लग गए अते खुफ उटना शुरू हो गया जाद खुफ पंदरा हाथ दे नेडे तेडे गया ताँ पाई वजीर सेंग ने रात नो सौन वेले को जो को फिकर नाल आख्या के खबरे पानी कदो निकलेगा जाद दूसरे दिन पाई वजीर सेंग अते उस दी सुपतनी परशादा लेके आए ताद की देखन के खुब विच पानी आ गया है दोमें जी बड़े ही हरान होए ते संत जी महराज पास चाई चाई जा आख्या महराज पानी निकलाया है इह सौन के संत जी महराज मुश्कराया ते केहा रात नो साथे प्रेमी पाई वजीर सेंग ने बड़े उदास होके आख्या सी के खबरे पानी कदो निकलेगा सुवसां जल पगवाननु दर्शन देन दी बेंती करके मगवालिया है पाईवजीर सेंगता हका बका रह गया अते कोज भी ना बूलिया पर माई पाग परीने आखेया हां महराजी उदास हो गए सन अते रातनों यह बचनाके सान साननों बख्ष लगो यह कहके दोमें पती पतनी सांत जी महराई दे चरना दे टहपए एस दे मगरों कू हो और ना पुटिया उसारी शुरू हो गई अते थोड़े दिना वेची ही खू त्यार हो गया खू होन पर पाईव जीर सेंग अते माई पागपरी ने जग करन दी सलाह कीती दोहां जीया ने हाथ जोड़ के सांत जी महराज पास बेंती कीती महराज जग करन दा संकल्प है आग्या देवो तां करिए सांत जी महराज ने बड़े प्रेमनाल खुशी बख्षी दूसरे देन पाईव जीर सेंग ने आटा दाल क्याओ आदिक लंगर दी सारी समगरी पुलाहियां वेच लै आंदी लोहां गडियां गईयां देगच्यां ले चुरां पठियां त्यार हो गईयां माई पाई सेवा वेच जोट पाया ते बड़े सोने वेले बारां वजे तो पहलां कड़ा परशाद साज गया ते लंगर त्यार हो गया पाई वजीर सेंग जीदे चेत वेच आसा होई के शब्द कीरतन दावी समागम बन जावे एस ने सांत जी महराज अगे बेंती कीती के महराज आप दी मेहर नाल होरतां जागदे सारे कारज सोने निप रहे हाना पर अजे तक केरतन करन वाला कोई जथा ने पहुंचिया सांत जी महराज ने केहा तीर्द करो साथ गुरु अपने कारज आप करेगा आते कोई ना कोई कीरतनी जथा पेज देवेगा पाईवजीर सेंग जी आते सांत जी महराई जे बचन कर रहे सन के कीरतन करनवारा एक जथा सांत जी महराई दी कुडिया अगे आ पहुंचिया जथे ने साज कुडिया दे बाहर टिकाए ते आप अंदर जाके सांत जी महराईदे चरना ते नमशकार करके बेंती कीती के बैठे बैठे अंदरों ही फुरना होया हजूर दी हाजरी पर ये उसे वगत तौर पए ये आ आ हाजर होए हां होन जे आगया होए ता कीरतन करिये सांत जी कुटिया तो बाहर आ गया ते खुले मैदान विच कीरतन अरंब कर देता संग तो बहुत एक अठी हो गई आस्तों बहुत ही जादा संग देखके पाई वजीर संग जी को जो गिंटी विच पैगए कि किदरे लंगर विच तोटा ना आ जावे महराज जी अगे बेंटी कीती के हजूर होकम देवो उतां कड़ होर कड़ा परशाद क्यार करिये होर आटाले आके पकवाईए सांत जी महराज ने फरमाया चिंता ना करो साथ गुरू हाजर समगरी विच वी बरकतां पाउन गे एह कहके सांत जी महराज ने कड़ा परशाद परशादें आते त्यार लंगर दी सारी समगरी उपर कपड़ा पवादता आप चौंकडी मार के पास ही बैठ गई ते होकम देता के लंगर वरताओ होकम देन दी देर सी के माई पाई दिया पंगता लग गईया शाम तीकर लंगर अतोट वरतिया कड़ाः परशाद सावनों मिले आते सावने परसान हो केशा गया अते करानों जान वेले वी वरतारा नाल लेगे गई सारे पेंडवेच लंगर दा परशाद वरताया गया गाईया मजियाने वी राजे के खादा फिर भी दो तैनसो परशादे वद रहे जाद तीक लंगर वर्त दा रहा सांत जी आपने आसन तो ना हिले जाद सारा जग वर्त चुका सी ताद पाई वजीर सेंगते माई पाग पर इने बेंती कीती के सांत जी महराज इह साव आप जी दी किरपा है के जाग ऐसा तोट संपूर्ण होया है असीता कब रागए सां सिर्फ चार गोरियां आटा ते बाई सेर कड़ा परशाद सी एह सौन के सांत जी महराज बड़े खिड़ खड़ा के हास पए ते आख्या प्रेमियों एह साव सात गुरू नानक देव जी दी बरकत है असीता उन दे चर्णा दा त्यान करके तिचर मूल ना थुणी दो जिचर आप किरपाल सब दे खोट बाबानान का खाहे खर्चतान माल गोबत पड़ दे रहे तुसें वी जदो लंगर सजाओ अते वरताओं ता ये शाव्द गोबत पड़या करना कदी वी तोट ना आवेगे एह कहके सांत जी बावली वाली कुटिया वेच गए थोड़ा लंगर दा प्रशाद शक्या अते साव सांगत नों वेदा करके अपने रांग वेच जोड़ गए कांड तेर्वां पहिलां बाबे पाया बक्सदार पिछों दे फिर कालक माई रेत अक आहार कार रोडां की गुर करी विशाई पारी करीत पस्या बड़े पाग हर्श्यों बने आई बाबा पैदा साच खांड नावन दनाम गरी भी पाई बाबा देखे त्यान तार जलती साब प्रिथवी दिसे आई बाजो हो गुरू गबार है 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 करदी सुनी लुकाई बाबे पेख बनाया ओदासी की रीत चलाई चड़या सोदन तर्त लुकाई पाई गुरु दास जी चाली देन कठन ताप जगदे मगरों शे देन सांत जी महराज हौली हौली खुराग कटाई गए शेकडले देन सवेरे एक गराही शकी अते शामनू आन बिलकुल ग्रहन ना कीता सात में दिहाडे पाई वजीर सेंग जी अते माई पागपरी अपने नेतने मनसार जाद सेवा लई आये ताद की वेख देहान के एक बावली वाली कुटिया दा दरवाजा बांध है आते सांत बाहर किदरे नजर नहीं आउंदे प्रेमी सारा दिन बैठ बैठ के चले गए माई पागपरी दे चेत वेच सांत जी महराई दे चर्ण कमलादा तीबर प्रेम सी एह हर रोज चूरी कोट के लिए आवे आते कुटिया दे बाहर बहुत चिर बैठी रहे एस तरह माई पागपरी नू चाली देन दर्शन ना होई एक ताली में देन जाद पाईवजीर सेंग अते माई पागपरी अमरत वेले आए ताद की देख दे हन के कुटिया दा दर्वाजा खुला है अते महराज अंदर हन प्रेमी बड़े ही खोश हो या ते बेंती कीती के हजूर बाहर आके खुले दर्शन देवो सांत जी महराज ने अंदरों ही जवाब दिता के साड़ा इरादा शेम ही ने अंदर ही रहन दा है असा दर्वाज्जा आज एसली खुलिया है के तुसी बहुत कबरा आगए सी के सानो तो हाड़ी बहुत खेच पैंदी सी एह सौन के माई आते असदा पती दूमे कुटिया दे दर्वाजे विच खड़े हो गए आते बहुत हाथ जोडे फिर अंदर जाके चरना ते टह पाये ते बेंती कीती महराज सरीर बहुत कमजोर हो गया है कुज चेरे सनो राम आ जावे फिर हजूर शे महिने दा ताप अरंब कर लें प्रेमिया दियात निमरता आते प्रेम परी बेंती सान्त जी महराज नो मनजूर करनी पै फिर सान्त जी कुटिया तो बाहर आ गए माई पाग परी दोड़ी दोड़ी कार आई कौज के ओले आई ते आउंदियां ही के ओनाल महराई दा गला मलन लग पै महराज ने आख्या पोली माई साठा गला नहीं सुक्या सान्त पता भी नहीं लगा असा दरवाज्जा तांग खोलिया है के सान्नों तुहाडी खेच हर वेले पैंदी सी अते हर रोज परशाद दी नरादरी हुंदी सी फिर माई ने खान वास्ते कोज नर्म चीज लियांदी अते दो दिशकाया दो देन महराज नू परशादा ना दिता खिचडी याद के नर्म खुराग लियांदी रही शे महीने कठन ताप दो महीने सांत जी बाहर रहे फिर सांत जी महराज ने खुराग कठाउनी शुरू कर दिती अते अठमे देन रात नू आन बेलकुल ग्रहन ना कीता माई पाग परी पिछली खेड तो होन कोज जानू हो चुकी सी उसने पुछिया के महराज फिर चिले पैसो सांत जी महराज हास पयाती आख्या के तुसांता साथे देल दी बुझ लई सुपाग जोडी ने बेंती कीती के महराज कोज खान वास्ते दसो नहीं तासी दोमें जी पुखेते हाए दारगे बेठे रहांगे सांत जी महराज ने फुरमाया के आन शाक के एक रास बेठेया नहीं जानदा ते चिला भी मनजूर नहीं हुनदा साड़े वास्ते अमर्त वेले पाओ को दोद अते शामनों पाईया पर सरदाई कुटिया दे आले विच बाहर रख जाया करना असी आपे ही लेलया करांगे नाल ही हर रोज एक दात्तर न तरद्या करने गुरमता हो गया अते दूसरे देन ही सांत जी महराज ने अपनी कुटिया दा दर्वाजा बांद कर लिया प्रेमी हर रोज अमर्त वेले दोद अते शाम दे वक्त सरदाई ते अक सजरी दातन कुटिया दे आले विच रख जाया करना महराज ले लेन ते खाली बरतन मुरी विच राख देन ऐस तरह गिंद्या गिंद्या प्रेमिया ने शे महिने बिताई सांत जी महराज अंदर ही सिरिय काल जी दी जाद विच मगन सान न ते एह दोमे मर्जीवडे बाहर सेवा दी तोन विच मस्त सान दामपती नू हार वक्त एह तांग लगी रिंदी सी के कादो सुपाग देन आवे जाद महराज जी दे खुले दर्शन होन चिरांदे उडीक दियान नू एह देन आगया ठीक शे महिने बीतन मगरों जाद पाई वजीर सेंग अते माई पाग परी अमर्त वेले आए ताज की देखन के कुटिया दा दर्वाजा खुला है पर महराज अजे अंदर ही हाना दो में जी अंदर गए सरीर कोज निरबल हो गया सी अते अंदर ही लतां बहवां गले अते सारे सरीर दे गर्म क्याओदी माल चिकीती फिर अराम नाल महराजी नू बाहर ले अंदर बाहर आके तालू वेच मखन चसेया अते केसा नू क्या हो लाया ऐस वेले केस बड़े लम्मे सान अते जाद सांत जी महराज खड़े हुंदे पैरां ती कर जान दे सान एक साल ताप करना थोड़े चेर मगरो महराज ने प्रेमिया नू आक्या के सादा जी एथे बैठ के सिमरन वेचे न लगदा है अते नांद वेच मगन रहिदा है के ते चाउदा है के कई साल बैठे ही रहिए अते बैठे यां बैठे यां सरीर ते वर्मी सारा सरी मिटी नाल टकया जाए जाम जावी होनसी शेती एक साल वास्ते कुटिया दा दरवाज़ा डाल वांगे माई पाग परी याते उसदा पतिये सौन के महराई दे चरना दे टहप याते बेंती कीती महराज कोज चरता राम कर लगो प्रेमियां दे खेडे पैजान पर सांत जी महराज ने चार महिने बाहर रहन दा बचन कीता माई पाग परी हर रोज अमर्त वेले सांत जी महराई दे स्रीर नू बड़े प्रेम नाल मालश कर दी जो अन ना शकन अते अंदर बैठन करके बड़ा ही सोक गया सी अते काला सियाह हो गया सी गले नू भी मालश नाल नर्म कीता दास देन दोदी ही शकन मगरो अन अंदर गया एक देन जाद माई मालश कर रही सी ताद सांत जी महराज ने फरमाया माई ऐस मिटी नू क्यों सवार नी है ऐस कोलों जिन्ना काम ले ले ये उन्ना ही चंगा है ऐस तरह प्रेमदी लहर विच चार महिने बड़ी शेती बीट गए महराज ने फिर बारां देन हौली हौली खुरात कुटा के कनोहे दी ऐस सुपाग जोडी नू आखिया के ऐसी एक साल वास्ते एक रास सिमर नले कोटिया विच बैठांगे दामपती ने बेंती कीती के महराजी कोज अनपानी शक्न वास्ते मनजूर करो दोपहर तीकर सांत जी महराजी दे चरना विच बेठे बेंती करी गई आते परशादा भी न शक्या सांता ने आखिया के कारजा के प्रशादा शको फिर शाम वे ले आउना पर प्रेमी अन्याने बाल का मांगू खेड़े पैगए अते पोले पाई आखिया जाद बचन करसो अते खान पीन वास्ते कोज ठहरावसो ताद जासन एह सौन के महराज हास के बोले तुसी की चाउंदे हो माई पाग परी ने हाथ जोड के बेंती कीती के महराज होकम करो ताँ पतली शुहानी ले आया करिये महराज ने शुहानी मन्जूर ना कीती पर आखिया के अमर्त वेले दोद पिछले पैर सरदाई यते रात वेले सब जीदा काउल एक सजरी दातना के वांगों कुटिया दियाले वेच तार जाया करनी बेंती मन्जूर होन पर प्रेमी बड़े खोश होए पर नाल ही बेंती कीती के हजूर अठमे देन केसी शिनान वास्ते दही तर नदिया क्या देवो महराज ने के हसात बचन होन प्रेमी प्रशाद शेकन लई कारे आयाते शाम नू महराज दे दर्शन कीते मानविच वैराग सी की जानिगे एह साल कद बीत सी अते कादे है समा फेर मिल सी दूसरे देन कुदर ती पहली वसाख खालसा जी दा जनम जन सी सांत जी महराज पंजा प्यारयां दे साहिब अकाली पांथ दे सिजावन वाले मीरी पीरी दे मालक सचे पात्षा स्रीगुरु गोबिन सिंग जी महराजी दे चरना कवलां ते आंतार अमर्त वेले दो वजे ही आसन जमा के कुटिया वेच बैठ गए याते दर्वाजा बंद कर देता माई पाग परी देन वेट दो वारी आवे अते दोद सर्दाई आले वेच तर जावे शाम वेले पाई वजीर सेंग जी दातन अते सब जीदा कवला लेयाऊन अते खाली बरतन ले जान दो में जी कुटिया दे आले द्वाले हर रोज कई प्रकर्मा कर नते कुटिया वल कानला के सुनन पर कोई वाजना आवे प्रेमिया दे कार दोद दे सर्दाई दाता कोई काटा नहीं सी पर कनोहे जैसे नगर वेच हर रोज सब जीदा मिलना कठन सी इननू सबजी दा बड़ा फिकर रहे पर थोड़े दिना वेच ही करतार ने कोई ऐसी खेल वरताई के कल्लर देरा खाल सा रावल पिंडी तो सबजी याउन लग पई कार वेच सबजी दे टोकरे परे ही रहन एस तरह संत जी महराज जागदी जोत नाल एक टक जुड़े रहे जागत जोत जपै निसबासर एक बिना मन नेक न आन पूर्ण प्रेम प्रतीत सजै ब्रत गोर मडी मट पूल न मन तीरत दान दयात अब संजम एक बिनान एक पशान पूर्ण जोत जगय काट में ताब खाल सताहे निखाल सजान पूरे एक बरे मगरों ठीक पहली वसाख वाले देन समत उन्नी सो तरवंजा सान ठारां सो श्यासी इसवीनू अमर्त वेले कुटिया दा दरवाजा खोलया गया प्रेमी अग्गे ही ऐस देन दिव डीक वेच सुखां सोखरे सन ज़ादा मर्त वेले आये दरवाजा खुला देखिया ताचेत बड़े ही परसान होई नाल ही मान वेच तोख तुखी लगी होई सी के खबरे स्रीर दा की हालो वेगा प्रेम अते फिकर दी ऐस दशा वेच प्रेमी कुटिया वेच गये की देख देहन के स्रीर पामे बेलकुल सोक गया है अते हड़िया पामे एक एक करके गणिया जान दिगा हन पर चेहरा खिड़िया होया है मत्य ते कोई ऐसा नूर है के जलाड चलिया नहीं जान दा प्रेमी चरना ते टह पए लता दबिया माल से कीती अते फिर बाहर लें दा महराज हास के बोले असी कोई हालवों दे रहे यां के ठाक गए हैं तुसी साड़ा इतना फिकर क्यों कर दे हो पाईवजीर सेंग ने अख्या महराज आप तो वड़ा हाल के सने वहना है आप सारी स्रीष्टी दे थम्मन लई अपने स्रीर नो ऐस तिखिया विच पाउंदे हो पहले दो त अपांदी सो अग्गे फैल चुकी सी पर तीसरे साल दे तापदी तांगता दूर दूर चली गई गुरु किया संगता हर रोज आउं लग पैया तोलक शैनें दी गूंज हर वक्त लगी रहे कदी कोई जथा इस पास्यों आजावे कदी कोई जथा उस पास्यों आजावे हर वक्त दिवान लगा रहे या ते एक दूसरे झाल कांड चौदमा सुही महला पंजवा कर्म तर्म पाखांड जो दिस है तिन जमजा गाती लूटै निर्बान कीरतन गाव करते का निमख सिमरत जित शूटै संतो हो सागर पार तरिये जेको बचन कमावे संतन का सोगुर परसादी तरिये रहाओ कोट तीर्थ मजन इस नाना इस कल में है मेल परी जै साद संग जो हर गुन गावे सो निर्मल कर लिजै बेद कतेव सिमरत साब सास्त इन पड़िया मुकत न होई एक अखर जो गुर मुख जापै तेस की निर्मल सोई खतरी ब्रहमन सूद वैस उपदेश चहवर ना काव सांजा गुर मुख नाम जपै उद्रे सो कल में है काट काट नानक मजा संगतांदा खिचे आउना तीसरे तापदे मगरों संगतांदा आउना जाना बहुत हो गया अते कई प्रेमी सांत जी महराईदा प्रताप वेखे के इर्खावी करन लग पई पाईवजीर सेंग ते माई पागपरी दे बेंती करन पार संत जी महराज जी ने रात वेले अनेन पगतां दे कार प्रशादा शकना शुरू कर दिता अते रात अराम वी इनना दे कार ही करन दो तेन कंटे समद्धी अस्थेत होन दे मगरों देन चड़दे नाल ही ताप स्थानवल जान अते पाईवजीर सेंग ते माई पागपरी दोहन नाल लेयों आप पाठ करन अते ना प्रेहमियान वी करोन कोज चेरमगरों सवेरे अते शाम शब्द कीरतन शुरू कर दिता सारा पेंड नाल राल जावे दो साल एक कीरतन बगैर साजान दे हुंदा रेहा फिर महराज ने रावल पिंडी तो जोड़ी मगवाई जोड़ी आयानू थोड़े ही देन बीते सान के रागी राम सेंग जी सरंदे वाला पाई नांद सेंग जी अते पाई वर्याम सेंग जी सांत जी महराज दी सेवा विच हाजर हो गय अते नेतनेम कीर्तन रागवेच शुरू हो गया पाई प्रेम स्यंग जी होन महराज दी निगा जथा बन अनवाल होई अते आई देन नमे तो नमे सेव करालन लाग पै एक देन पाई प्रेम स्यंग जी पेंड़ दे तो बी गुर्द्वरा सेव दी बावली उते कपड़े तो रहे सान अते नाल नाल सुखमनी सेव दा पाठ कार रहे सान कुदर्ती संत माई पाग परीदे करो पुलाहियां वल जा रहे सान जाद कोलों लंगे ताद पाई प्रेम स्यंग जी उते आप दी निगा पै गई आख्या प्रेमियां तू ताँ गुर्मग सेख हैं क्यों लोकां दी मैल तू उदा हैं ए गल सौन के पाई प्रेम सेंग सान्त जी माहराजी दे मगर तुर्पया चरना ते मथा टेके आते बेंती कीती हजूर मेरे हाथ तुंडे हन मैं मेहन्त करके गुजारा करदा हां मैंनो तवेले बेठे नो रोटी भी नहीं कोई देन लगदा महराज ने किया तेरे मस्तकते पजन करना लिखिया है रोटिगा तेरे मगर मगर फिर न गिया सांत जी महराई दिये है सीस सुन के पाई प्रेम सेंग जीदा होंसला वद गया अते बेंती कीती महराज एक देन दी मुहलत देवो कल सवेरे हजूर नो उत्तर दियांगा दूसरे देन पाई प्रेम सेंग आया हजूर मेरा मान आपता हुकमनली त्यार हो गया है मैंनू आग्या देवो जो मैं कपड़े सुका के प्रेमियां दे कार देया मा फिर हाजूर हो जावांगा महराज ने किहा के चंगा देयाओ कपड़े पेंड विच दे के शाम नो पाई प्रेम सेंग आ हाजूर हो या आपना कार वेच के गुर्द्वारा सेवेच एक चुबारा बनवा देता ते पांडे गुर्द्वारा सेवेच दे देते चंगे कपड़े वेच के गुरुदा लंगर कीता ते पाटे कपड़े फूग दिते होन प्रेम सेंग देन राद पजनवेच लाग पया आते सांत जी महराई दी किरपा द्रिष्टी नाल ग्यानी बन गया एक वारी जाद सांत जी कई साल दे दोरे मगरों फिर कनोहे आए ताउस वक्त ग्यानी प्रेम सेंग नाल सान अमर्त वेले आसा जी दी वार्दे कीरतन मगरों सांत जी महराज सांगत दी बेंती करन पर एक शावददार्थ कर रहे सान एस वक्त पाई प्रेम सेंग जी गुर्दवरा सेब दी खीरली कोठी विच बैठे सान अंद्रों ही बोल उठे महराजी तुसी पॉल दे हो महराज ने फुरमाया गुरू दी बानी ब्यानत है एस दार्थ कोई नहीं लाख सकदा पर तुसी होन ग्यानी हो गई हो अते विद्यादा कोज अब मान हो गया है तुसी होन साथों वक्रे रहा करो सो कोज चेरवास्ते पाई प्रेम सेंग जी वक्रे हो गई अते फेर गुर साकर मस्तु अने दी सेवा विच हाजर हो गई पर एथों भी वाक्व होके कांजले चले गए पाई बाज सेंग जी पाई बाज सेंग जी कलर विट दुकान कर दे सान अते अपने टट्टू ते गुजरान सवदा सूत लेन ले बहुत वरी जान दे सान पाई साहिब बहुत चेरतों ही आये गए सादूंदी बड़ी सेवा कर दे जाद तीसरे ताप मगरों सांत जी महराई जी सो सुनी ताँ आप दर्शन वास्ते आउन लग पए जाद कदी गुजरान जान महराई जी वास्ते कोई न कोई वास्तू ले आउन तेक नोही हाजरी पारके फिर कलर जाया करना एक दिन पाई बाज सेंग जी गुजर खान तो आये टटू हाथ विच फड़या होया सी टटू नू पुलाहिया नाल बन के महराज नू नमसकार भी कीती या ते पेटा अगे रखी फिर टटू दा लगा तो उन लग पई महराज जी ने पुछया पाई बाज सेंग जी कोई सबंदी हैं पाई बाज सेंग जी ने उत्तर दिता महराज जी कोई नहीं इस सुनके आपने फुरमाया फिर क्यों टंटे कर दे हो अते टटू दा लगा तो उन दे हो होवेगी पाई बाज सेंग जी ने उसे कड़ी बचन मन लिया कलर जाके टटू शट दिता दुकान लुटा दिती अते संत जी महराज पास आ गए संत जी ने बड़ा प्रेम कीता दो तेन जन अपने पास रखिया ते फिर होकम दिता के असे तुहानो नाल नहीं रखना तूसी कड़ी होर जाके सिमर्न करो पाई बाज संग होकम मन के थोहे खाल से ठाक और नहाल संग जी पास चले गए अते करतार दी जाद विच लग पए कोज चेर मगरो संगता विच कीरतन रंब कर देता ते तनी पोठो हार दे एक बड़े प्रसेद संथ होए बड़ी उची सौर विच तोल की शैनेयां दी गूंज नल कीरतन कर दे अते कई वारी मौज विचा के तूतियां ते तोल वजवा के शब्द पढदे पाई कलियान सेंगरी पहिला इना दा नाम कलियान दास सी कलर रहिंदे यते बाजारी दी दुकान कर दे सन संथ सादू दे खोजी सन संथ जी महराई दी त तिख्या सोन के एक देन कनोहे दर्शन करन लई आए मन वेच ख्याल सी के कोई मानदियां वांगा मोड़न वड़ा मिल जावे जाद पाई कलियान दास जी ने दूरों ही संथ जी महराज नू नमशकार करन लई जोड़ा लाहिआ ताज संथ जी महराज ने आख्या आओ पाई कलियान सेंग जी असी तुहानू चेरदे उडीग रहे सी पाई कल्यान दास जी नियगे सांत जी दे दर्शन कदी भी नहीं सिखी थे इना दे मुखार बिंद तो अपना नाम सोन के निशा हो गई के एह कोई पूर्न अंतर जामे साधु हन चरने ते टहप या महराज ने आदर नालो उठाया ते केहा कोई शाब्द सुनाओ पाई कल्यान दास नू एस समय शाब्द ता कोई भी कांठ नहीं सी बड़ी सुरीली ते मिठी वाज नाल पंचम सुरवेच इह बेशन पदा पढ़के सुनाया जैस दांतर एह सी सांत जी महराज बड़े प्रेम वेच बेशन पदा सुन दे रहे जाद पाई कल्यान दास ने पोग पाया ताद सांत जी ने बड़ी उच्ची सुरवेच पढ़या कोई विरला मोड नहारा मन दिया वांगानू पाई कल्यान दास दे हिर दे वेचे तोक तीर दा काम कर गई अते मन वैराग वेच पेज गया कल्लर जाके दुकान दिया कुझिगा सोट आए ते सांत जी महराज पासो अमर्त शाक के बाई कल्यान सेंग जी होए आते सम्मत उन्नी सो नसी बिकर मी सान उन्नी सो बाई ईसवी तीकर सांत जी महराज नाल कीरतन वेच हाजर रहे पाई बूटा सेंग जी पाई बूटा सेंग जी रागी निकी उमर तो ही गुरुबानी अते कीरतन दे आश्क सान एहना दा पैंड दो पेरन सी अते नरायन सेंग जी रागी नाल कीरतन कर दे हुंदे सान एक दो वारी अग्ये भी सांत जी महराई दे दर्शन कीते होए सान जाद एहना दी उमर बाई साल दी सी एहे अमरत वेले देन कड़न तो पहला ही माई पाग परी दे कार सान्त जी महराई दे दर्शन करना ही एहना दे हाथ दे गाना बद्दा होया सी एहना दा व्यास होद्या होया सी आउंद्यां ही बेंते कीती महराज जी मेरे गाल बड़ा पैन लगी है मेरी माँ बड़ा जोर दे के मेरा व्याकर वाउंदी है पर मेरा चैतनी मन दा सान्त जी महराज ने फुरमाया तकड़ा हो बंद्दना विचना पै एह सुन के पाई बूटा सेंग जी ने गाना तोड़ दिता ते मथा टेक के चले गए जादे बाहर निकले ताद माई पागपरी ने जो के इना दे बचन सुन रही सी महराज जी नो पुछिया हजूर की एस दे कोई मुकदमा बंगया है सान्त जी महराज बड़ा हसे अते उत्तर दिता नहीं एस दे पागाविच गुरबानी दा कीरतन अते बंद्दगी है खेम सेंग जी दा पहला मिला आप एक देन बाबा खेम सेंग जी आपने दोरे वेच कुनोहे आए थोड़ा देन चड़े आपने नेतनेम और सार शुकार ले पुलाहियां दी चंगी वेचों लंगे एस वक्त सांत जी पूरी लेई आपनी मौज वेच लेटे पाए सान चार दो में नंगे सान बाबा खेम सेंग जी संता साधुआं दे बड़े मिलापी सान बंदगी वाले आते सात संगी होन करके अपने रंग विच मास्त साधू नू बाबा जी ने जगावना वाजब ना संजिया थोड़ा चर बैठके चले गए पर कुदरती बाबा जी दी निग दर विच आये ताद अपने सिखां सेवकन पुछया तो हाटी चंगी वेते केडा साधू है एसने ता चक्रवर्ती राजा बनना सी एह पूरी लई कि थे एस तरहां प्या है प्रेमिया ने सांत जी महराई दे कनोहे आउन अते पुलाहियां वेच तैन कठन ताप करन दी वि मिलाप दी खेच होर वद गी ऐस देन परशादा कुदरती पाईवजीर सेंग दे कारसी बाबा जी ने बकरा चिटकाउना बांद कर देता अते पाईवजीर सेंग जी नो किहा के परशाद वेले सांत जी महराज नो पंगत विच दर्शन देन लई बेंती करना जाद परशा जादा त्यार हो गया तां बाबा जी अपने सेव का समेथ आए अते संत जी महराज भी पुलाहियां विच्चों आ गए बाबा जी ने संत जी नो अपने पास बढ़ा लिया, ओन परशाद वरत ना शुरू हो गया जाद परशाद वरत चुका, ताज संत जी ने बाबा जी नो के हाथ उसा अज ने तदा पोजन क्यों बंद कर देता बाबा जी ने प्रेम नाल जवाब दिता के तो हाटे नाल पंगत वेच बेठेया एह गल सुबबा नहीं पौंदी सी बाबा खेम सेंग जी जिन्ना चेरे से दोरे वेच खनोहे रहे साब दे कार बकरा चिट काउना बांद कर देता हार रोज सांत जी महराज नो पुलाहियां विचों सदवा लें दे हाटे पंगत वेच नाल बैठ के परशादा शाग दे कौडा पानी मिठा हो गया पाई वजीर सेंग जी दे कार दे बूहे अगे एक कच्ची खूही सी सांत जी महराज एनानु आख दे के खूहु पका करा लवो अग्गो माई पाग परी ते उस दा पती जवाब दिन दे के हजूर खूही दा पानी कौडा है एक दिन संत जी महराज ने पानी दी चुली परके खुई वेच सुट दितियते आख्या खुब नावो पानी मिठा है सुपाग जोडी ने सात बचन कहके मजदूर लादते चार पांच गाजते बड़ा सुंदर मिठा पानी निकलिया फेरो सारी लाके पका खुँ तियार होया हुणती करे खुई पाई वजीर सेंग दे कारदे बुहे के मजूद है पेंडवलों जान्दे होया दो फर लांग ते वड़े कासदी बाही ते संत जी महराज ने पहाडी वेच अपनी हत्ती एक शोटी जी गुफा बनाई सी एस विच कई वारी शोप ही चले जान दे ते करतार दी जाद विच मस्त रहिंदे एस गुफा तों दो तैन सो गाई ते पैंडवाले पास से संत जी महराज ने एक बावली वी अपने हत्तिया इश्नान करनवास ते बनाई जो होन तीकर मुजूद है एक दिन सांत जी महराज पिछले पहर एक दो वज़े दे करीब पुलाईया विच वाठ के माई पाग पर इदे कारे आए जेठ हार दे देन सन माई ने पुछया महराज एस विले तौप विच कैस तरह आए सांत जी महराज ने किहा कि गुरू की संगत आई है परशादा त्यार करो माई ने आख्या जी साद के चौँके विचो माई ने कोज आटा चुक्या हो या सी पुछिया महराज एना को आटा है होकम देवत होर गोन लमा आप जीने फरमाया एहु ही पूरा हो जावेगा माई ने तंदोर ताया ते खौज को आटा भी घौन लिया तंदोर दा तूआ सांत जी महराज वाल जानदा सी माई ने किहा कि हजूर तंदोर दा तूआ लगदा है आपने आख्यों कोई डर नहीं एक वाड़ी तूआ लगना ही है परशादे लाख के अंदर लिया अते फिर बाहर तंदूरवा लगई की वेख़दी है के तंदूर बिलकुल ठूंडा हो गया है सांत जी महराज हास के बोले कबराओ नहीं पंगत लाख के प्रशादे वरतावो यह प्रशादे पूरे हो जानगी सांगतनु सद्या पांगत लगाई अते संत जी महराई दे बचन दी बरकत नाल साथ को सरीर परसान होके उठे तन दूर दा वी इको ही पूर लगा अते जेडा आटा नमा गुन्या सी उवी वद रहा एक दिन सरदार मोहन सेंग चूनने वाले दे पुतर तेजा सेंग दा व्या सी उस दी बराद जाने सी व्या दी खुशी वेच बहुत सारे मुसलमान दंडे लेके आगे अते बड़ा कड़ मासान मचाया माई पाग परी व्याह वाले कारतों शेती अपने कार मोडाई क्यों जो एемся शंत जी दा पुलाईया तुवा मं दा वेला सी किदरे रवड़ा सुनके गुसे न हो जान अजे माई कारवड़ी ही शीके संत जी माहराज कारा गए रवड़ा सुनके आपने पुछिया के की गल है मुसलमान इन्ना रवड़ा क्यों पून देहन माई पागपरी ने कहा हजूर रौला कोई नहीं एक माई ने कोड़ों मेहना मारया दूसरे देन सांत जी महराज चले गए पाईवजीर सेंग जेते माई पागपरी ने बड़ी टूड पाल की थी पता लगा के कलर दे थाने दे पास लूनी नाले दी रेत विच बेठे हाना दो में जी ओथे गए अते सांत जी नू बेंती करके वाफस ले आए तीसरे तापतों दो कमिहिने पिछों गुजर खान दा पाई बिशन सेंग अते होर सांगत सांत जी महराज नू गुजर खान ले गए हीरा सेंग माई पाग परीदा पुजंगी जो एस वक्त नौ साल दा सी सांत जी नाल बहुत प्रेम राखदा सी हर वक्त सांत जी नाल रहंदा नाल ही शावद पढ़दा ते प्रशादा वी नाल ही शागदा यह बड़ा उदास हो गया, माई यह ते पाईवजीर सेंग दा चेतवी न लगे, साथ आठ देन मगरो गुजर खान गय यह ते सांत जी महराजा के बेंती करके उन्ना नुपनोही ले आए एस तो तीसरे देन मगरो जाद सांत जी परशादा शेकन ले माई दे कारे आए, माई दा शोटा लड़का ब्यांत सेंग, जो तैन साल दा सी बहुत बमार सी जाद सांत जी महराज ने परशादा शेकन ले एर सोई अंदर चर्ण पाए, ताद पजंगी दे स्वास माई दी चोली वेची ही निकल गए माई ने चोली कोटल यह ते लड़के दे चलाने दी जरावी योग सोग ना कटी, माई दी निनान मखनी रोटेप कारे ही सी एसने सांत जी महराज ते पाई वजीर सेंग नो कपड़ा वशाद ता ते माई पाग पर इनो परशादा वरताओं ले किहा माई ने कहा तुम ही शकादे काका बमार है जाद सांत जी ने परशादा शाकले आ ताद माई नो पुछे माई जी काकेदा की हाल है माई ने कहा महराज तुसी दा जानी जान हो हुन माई ने लड़केदा मुर्दा मंजी ते लिटादता सांत जी महराई दे मोखतो ये बचन निकलिया एस दा ना है सेवा माई तुम हर्ख सोगनी करना तेरे पा गामेच पजंगी कोई भी नहीं सी साज संकत दी सेवा करके तेरे कार परोपकारी जीव जनम आलेंदे हन अपनी मौजनाल ही आजान दे हन जनम मरन दोहु महनाही जन परोपकारी आए गुजर खान तो पाई बिशन सेंग जी महराज नलक नोहे आगे सन नौ देन एथे ही रहे बड़ा पारी जाग गुरु का लंगर कीता सांगता बहुत आईया ते पाई बिशन सेंग जी ने तोट सेवा कीती बड़ा शावद कीरतन होया मानो बैकोंठ को नोहे वेती ही आउत्रिया है